हाँ जी, गुड इवनिंग। चलो जी, एक चैप्टर और था जो रिवीजन के लिए मुझसे मांगा गया था। और कौन सा चैप्टर था सर? बिल्कुल सिंपल, mutual fund. अगर इसको मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट से रिवीजन करवाने जाऊँ तो बड़ी मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट में खत्म। और अगर मैं सेलेक्टेड करवा क्वेश्चंस करवाना चाहूँ तो वो भी बड़ी मुश्किल से सर एक घंटे के अंदर अंदर सब खत्म हो जाएगा। और अभी भी एक घंटे से ज़्यादा क्या लगेगा, वही डेढ़ घंटे, एक डेढ़ घंटे सारे क्वेश्चंस कवर, सारे क्वेश्चंस कर लेते सर। मतलब यार रिवीजन भी करे और ऐसा भी हो जाए कि यार सारे क्वेश्चंस हो गए तो कितना अच्छा लगेगा। यस, तो सर कितना टाइम लगेगा? टारगेट वही है एक डेढ़ घंटे में, मैक्स टू मैक्स डेढ़ घंटे, उससे ज़्यादा म्यूचुअल फंड का रिवीजन बनता नहीं और बहुत ज़्यादा कुछ समझाने के लिए है नहीं है इसमें, ठीक है। हाँ, पर लास्ट अटेम्प्ट की मैं बात करूँ तो को, दो क्वेश्चंस आ गए थे म्यूचुअल फंड। तो म्यूचुअल फंड है तो इम्पोर्टेंट और हर एक अटेम्प्ट में आता है, it means आठ नंबर तो इससे आता ही आता है। जब इसी चैप्टर से आठ नंबर आता है तो सवाल यह है कि एक आध भी क्वेश्चन क्यों छोड़े, पूरा ही कर ले। तो टारगेट यही है कि सारे क्वेश्चंस करना है, जितने भी क्वेश्चंस हो गए सब कुछ कर लेंगे। तो वैसे मेरी बुक में जाओगे एग्जाम ओरिएंटेड Books, तो चैप्टर नंबर टेन और म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड में टोटल मिलाकर हमें चार चीज़ें पढ़नी है। एक पढ़नी है एनएवी, एक पढ़ना है रिटर्न कैलकुलेशन, एक म्यूचुअल फंड का इवैल्यूएशन, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन सर थोड़ा बहुत समझाओगे, और एक हेज फंड। टोटल चार टॉपिक में हमारी एक बात खत्म हो जाए। ठीक है सर, बात समझ में आती है। अब यार दो टाइप के म्यूचुअल फंड होते हैं, ओपन एंडेड और म्यूचुअल फंड क्या होता है, क्या मुझे समझाने की ज़रूरत है? नहीं सर, होता क्या है थोड़ा बहुत आइडिया मैं दे सकता हूँ। मैंने बताया था कि राम है, यस सर, और राम चाहो तो सीधा पैसा शेयर मार्केट में लगा सकते हो अगर दम है तो। राम चाहो तो पूरा पांच लाख इंटू दस पूरा पैसा शेयर मार्केट में लगा सकता है अगर अलग-अलग कंपनी में इन्वेस्ट करना कर सकता है। बट दिक्कत क्या है, राम को प्रॉब्लम क्या है, इतना टाइम चाहिए और इतना नॉलेज भी चाहिए कि खुद से पैसा शेयर मार्केट में लगा रहे तो कौन सी कंपनी में लगाना है, डेट में लगाना है, इक्विटी में लगाना है, डेरिवेटिव में जाना है, फ्यूचर में जाना, ऑप्शन में जाना, ये दिक्कत थी।
इसलिए हम कहते कि चलो ना हम किसी एक ऐसे पर्सन को दे देते हैं, हमने दे दिया और ये भाई साहब पैसा लगा रहा, ठीक, किसको दे रहा है, ये भी शेयर मार्केट में लगा रहा है। हम पहले डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते थे, अब म्यूचुअल फंड के थ्रू कर रहा है। सर इनके थ्रू कर क्यों रहे हैं? क्योंकि इनको एक्सपर्ट नॉलेज होता है। अच्छा, एक्सपर्ट नॉलेज होता है, इनके थ्रू कर रहा है, एक्सपर्ट नॉलेज होता है। तो जब हम इनको पैसे देते हैं ना, तो ये बदले में हमें, जैसे कंपनी में पैसे लगाते तो ये बदले में हमें शेयर्स देते हैं, ये बदले में हमें क्या देते हैं, यूनिट्स। हम शेयर्स ना बोल के इन्हें यूनिट्स बोलते हैं। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ, ठीक है, यूनिट्स, ठीक, जैसे शेयर्स ऐसे यूनिट। अब सर मान लो शेयर्स हमको बेचना होता, सर थोड़ा सा समझाते हुए, सर थोड़ा सा समझाते हुए काम करूँगा। मान लो सर हमको शेयर्स बेचना है, तो हम शेयर मार्केट में शेयर्स बेच देते स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू। पर यार सर हमको इसका, हमने म्यूचुअल फंड का यूनिट्स खरीद लिया, अब यूनिट्स कहाँ बेचे, आज हमको पैसों की जरूरत है, कहाँ जाए? दो तरीके हैं, या तो सीधे म्यूचुअल फंड के पास भी जा सकते कि भाई अपनी यूनिट्स वापस लीजिए, मुझे पैसे दे दीजिए, इसको बोलते ओपन एंडेड, ठीक। और दूसरा क्या है, ये बोलते हैं आपने यूनिट्स खरीदा, बात खत्म, अब आपको वापस यूनिट्स बेचना है और इसके बदले में पैसे चाहिए तो आप हमारे पास नहीं आ सकते, आप जाइए स्टॉक एक्सचेंज, और वहाँ जैसे शेयर्स, शेयर्स खरीदते हम रिलायंस का, तो वापस बेचने के लिए रिलायंस के पास नहीं जाते, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू बेच देते हैं। तो वैसे ही यहाँ भी काम हो सकता, उसको बोलते हैं क्लोज एंडेड, ठीक है सर। और भी बहुत सारे म्यूचुअल फंड एक्सचेंज ट्रेडेड, वो समझाना यहाँ मुश्किल है, तो मैंने दो चीजें बताया, एक ओपन एंडेड। ओपन एंडेड में क्या होता है, हमें इन्हीं के पास यूनिट्स को जो खरीदा वो यूनिट्स वापस कर देंगे, किसके पास, म्यूचुअल फंड के पास। ओपन एंडेड, ओपन है खिड़की, विंडो ओपन है। क्लोज एंडेड में आप म्यूचुअल फंड के पास वापस नहीं कर सकते, आपको शेयर मार्केट में बेचना पड़ेगा। तो वहाँ जो डिसाइड होगा यूनिट का रेट, जैसे शेयर का डिसाइड होता है डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से, वैसे डिसाइड हो जाता है। सर हमारे काम का क्या है, हमारे काम का जितने भी क्वेश्चंस बने हैं वो बने हैं वो यहाँ के, मतलब क्लोज एंडेड। सर एक बात बताइए ना, राम को इनकम कहाँ से होगी, इनकम कहाँ से होगी? म्यूचुअल फंड में पैसा लगाया, यहाँ जो पैसा लगाते थे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यहाँ हमें शेयर बेचने से तो कमाई होती थी, पर शेयर होल्ड भी करते थे तो डिविडेंड के रूप में कमाई होती थी। सर म्यूचुअल फंड से किस रूप में कमाई हुई? कुछ नहीं, सेम। इट मीन्स ये कंपनी जो डिविडेंड देगी किसको, म्यूचुअल फंड को, म्यूचुअल फंड आपको ट्रांसफर कर देगा। और कभी-कभी म्यूचुअल फंड को शेयर बेचने से कैपिटल गेन भी होता है, वो कैपिटल भी गेन भी आपको ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। इसके अलावा जब आप यूनिट से बेचोगे तो अलग पैसा मिलेगा। अच्छा सर, ठीक है, यहाँ तक। अब सवाल क्या है? सवाल ये है कि जब हमने इनसे यूनिट्स खरीदा था उस समय तो मान लो दस रुपए था, और जब हम इनको यूनिट्स बेचने जाएँगे, वापस करने जाएँगे, तो ये कितना रुपया देंगे? क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज में तो डिमांड एंड सप्लाई से समझ में आ जाता है, ये कितना देंगे? तो इसके लिए निकालना पड़ता है NAV, intrinsic value. Intrinsic value आपको पता है sir, assets minus outside liability, जो भी आया divided by number of units, जो भी आया वो पैसे यहाँ वापस कर देंगे। एंट्री लोड और एग्जिट लोड हम देख लेंगे, ठीक है। एनएवी निकालने के लिए काम आता है। तो पहला काम हमको जो सीखना है वो सीखना है एनएवी कैसे कैलकुलेट। दूसरा यार म्यूचुअल फंड में मैंने पैसा लगाया था यार, और इतना इतना एक साल बाद इतना पैसा मिल गया मुझको डिविडेंड के रूप में, और कैपिटल गेन जो हुआ म्यूचुअल फंड को वो उसने दे दिया, और साथ में एनएवी पहले आज इतने का खरीदा था एक साल, तो उस पर रिटर्न का कैलकुलेस कैसे कैलकुलेशन कैसे होगा। तीसरा क्या चीज़ क्या था सर इसमें? तीसरी चीज़ ये थी सर कि भाई साहब ऐसा है कि यार हम शेयर मार्केट में पैसे नहीं लगा पा रहे थे। क्यों? क्योंकि हमको समझ में नहीं आ रहा था जमाने भर के शेयर्स है, कौन सा खरीदे कौन सा नहीं खरीदे, तो इसलिए हमने म्यूचुअल फंड को पैसे दे दिया और हमने कहा म्यूचुअल फंड आप ही सोचो ना यार। अब समस्या हो गई, जमाने भर के म्यूचुअल फंड हो गए, तो अब ये डिसाइड नहीं करना कि शेयर मार्केट में कहाँ कौन से शेयर खरीदे, अब तो ये डिसाइड करना कि कौन सा म्यूचुअल फंड खरीदे, ये एक समस्या। और उसके लिए उनका परफॉर्मेंस चेक किया जाता है, और वो पढ़ेंगे हम परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन। और सर ये हेज फंड क्या है ये तो वहीं समझ में आएगा वहाँ जाके, दैट्स इट, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, एनएवी कैलकुलेशन। सर एनएवी कैसे निकाला जाता है? बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। Assets minus outside liability net number of units, NAV आ गया, ठीक है। सर एक एग्जांपल से समझते हैं कि यस एक एग्जांपल है, एकमात्र एग्जांपल होगा, इसमें ज़्यादा एग्जांपल है ही नहीं म्यूचुअल फंड में, बिल्कुल सिंपल चार्ट समझते हैं। एक अप्रैल 2022 को एक लाख यूनिट्स म्यूचुअल फंड ने इश्यू किया, और एक एक यूनिट्स कितने में इश्यू किया? टेन रुपीज़ में। तो बताओ म्यूचुअल फंड के पास पैसा कितना आ गया? सर दस लाख। अब म्यूचुअल फंड ने क्या किया? बोले उन्होंने कुछ रिलायंस के शेयर्स खरीदे, चार हजार शेयर सौ के एक हिसाब से, कुछ पैसे बॉन्ड्स में लगा दिए, कब? एक अप्रैल को, कुछ पैसे डिबेंचर में लगा दिए, तो और कुछ, अब बताओ ना यार, वन लाख इंटू टेन आया कितना? सर दस लाख। दस लाख में से चार लाख गया, दो लाख गया, तीन लाख गया, तो अभी भी कितना बचा है सर? एक लाख रुपए अभी भी कैश रखा हुआ है। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या?
चाहो तो एक दिन बाद पूछ सकता है, चाहो तो एक महीने बाद पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है, पर यहाँ इन्होंने ठीक एक साल बाद की इंफॉर्मेशन लिखा। बोले क्या लिखा? बोले रिलायंस का शेयर जो एक साल बाद था, जो सौ था, वो वन थर्टी फाइव हो गया। ठीक, तो सर ये हमारा एसेट्स बढ़ गया। यस, बॉन्ड्स जो है वो 110 परसेंट पे, तो सर 110 10 परसेंट दो लाख प्लस 110 परसेंट कर लेंगे। डिबेंचर जो है उसका वैल्यूएशन पार पे हुआ, एट पार। इसके अलावा रिलायंस से हमें डिविडेंड भी रिसीव्ड हुआ। इसके अलावा हमें इस पर इंटरेस्ट भी पेड करना पड़ेगा, लिखा हुआ इंटरेस्ट, सॉरी इंटरेस्ट रिसीव्ड हुआ। और म्यूचुअल फंड में खर्च भी थे, तो खर्च भी पेमेंट हो गया, पेड हो गया, और एक्सपेंसेस अभी भी पेएबल है 2500। और हमें एनएवी निकालना थर्टी फर्स्ट मार्च की। और एनएवी कैसे निकाला जाता है? Assets minus outside liability divided by number of units. तो सबसे पहले रिलायंस के शेयर का प्राइस देख ले क्या? यस सर, पहले कैश, कैश बैलेंस निकालना पड़ेगा। सुनो क्यों कैश बैलेंस, क्योंकि शुरू में कैश कितना था? वन लाख, और बीच में कुछ ट्रांजेक्शन हुई है, कुछ पैसा गया है, कुछ पैसा आया, तो वो प्लस माइनस करना पड़ेगा। सर सबसे पहले वन लाख था, यस, और हमको डिविडेंड भी तो मिला सिक्सटी थाउजेंड, तो प्लस हो जाएगा, तो मैंने यहाँ प्लस कर दिया, वन लाख था, डिविडेंड मिला सिक्सटी। और सर इंटरेस्ट भी तो मिला, यस, इस पर दो लाख पे सेवन परसेंट और तीन लाख पे दस परसेंट, तो दो लाख पे सेवन परसेंट फोर्टीन थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड। साथ में एक्सपेंसेस पेड हो रहा है तो वो माइनस किया, तो बोलो कैश कितना बचा हमारे पास? One lakh seventy four thousand. Sir expenses payable minus नहीं, तो कैश लिख दिया। एक्सपेंसेस पेएबल माइनस होगा पर वो लायबिलिटी के रूप में हो, वो कैश में से माइनस नहीं होगा। रिलायंस के शेयर का प्राइस 135 हो गया। बॉन्ड्स जो है ये कुछ पार पे था और कुछ का वैल्यू 110 परसेंट हुआ, एक्सपेंसेस पेएबल हो गया, तो ये नेट एसेट आया divided by number of units, तो ये आ गया। क्या बहुत ज़्यादा मेहनत करना है? नहीं सर, आसान है। यस, म्यूचुअल फंड से आसान। सर उन चीज़ों पे प्लीज़ ज़्यादा फोकस कीजिए, ये तो आसान काम है, इस पर नहीं, उन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दीजिए या ज़्यादा जो थोड़ा सा मुश्किल होता है। हाँ मैं वहीं पहुंच रहा हूँ, ये छोटी-छोटी चीज़ें मैं अब स्पीड से उड़ाऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर टू, स्टडी मैट और पीएम का है, हमारी बुक का क्वेश्चन नंबर टू। जल्दी से काम करेंगे, बहुत ज़्यादा इश्यू नहीं। Mutual fund has the following assets, और यहाँ देखो म्यूचुअल फंड ने ये चार टाइप के शेयर्स लिए और नंबर ऑफ शेयर्स है और मार्केट प्राइस है और कुछ नहीं बताया है। तो सर करना क्या है, नंबर ऑफ शेयर्स से मार्केट प्राइस का से मल्टीप्लाई किए, कोई लायबिलिटी दिख नहीं रही है, उसके बाद डिवाइडेड बाय छः लाख यूनिट्स कर देना तो क्या आ जाएगा, नेट एसेट। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। पर पॉइंट नंबर वन में बच्चों को दिक्कत क्या हुई थी, ये दिक्कत हो रही थी कि सर एनएवी फर्स्ट फैब का निकालना है या सेकंड फैब का निकालना है या दोनों का निकालना है। तो बहुत सारे बच्चों का आंसर आया था सर दोनों का निकालना। उसकी वजह है कि हमने नीचे क्वेश्चन नहीं पढ़ा। अगर नीचे क्वेश्चन पढ़ लोगे तो उन्होंने यहाँ सेकंड फैब का अलग से पूछा है, तो एक्चुअल में हमको जो निकालना था वो कब का निकालना था, फर्स्ट फैब का ही निकालना था, वही निकाला है फर्स्ट फैब का। प्लीज़ प्रेजेंटेशन पे फोकस करोगे ना तो ज़्यादा अच्छा है, अच्छे से प्रेजेंट करना यार, शॉर्टकट मत मारना। म्यूचुअल फंड में क्या शॉर्टकट मारोगे मुझे ये समझ में नहीं आता, इजी इजी क्वेश्चन होते हैं। तो सर कंपनी का नाम, number of shares, market price multiply किया डिवाइडेड बाय यूनिट्स, तो ये आ गया 78.84। आगे क्या है, पॉइंट नंबर टू देखो, following information is given, assume one mister A, mister A ने म्यूचुअल फंड को चेक दिया तीस लाख रुपए, मैंने म्यूचुअल फंड को तीस लाख रुपए का चेक दे दिया। और फंड मैनेजर ने क्या किया सर, फंड मैनेजर ने इससे आठ हजार शेयर्स खरीद लिया, कौन सी कंपनी के, एम लिमिटेड, एम लिमिटेड के और आठ हजार शेयर्स खरीदा। सर कब खरीदा, कब की बात है, कुछ नहीं बोला, अभी हमारी जो डेट है वो फर्स्ट फैब की चल रही है, तो चलो फर्स्ट फैब की। तो म्यूचुअल फंड ने कितना रुपए दिया चेक, तीस लाख रुपए का, फ्री में तो चेक दिया नहीं, वो बदले में उसको यूनिट्स मिला होगा, यस। और भाई साहब इन्होंने आठ हजार शेयर्स खरीदा एम लिमिटेड के, तो तीन सौ बारह रुपये चालीस पैसे के हिसाब से, यस। सबसे पहला काम होगा कि छह लाख यूनिट्स तो पहले थे और मेरे पास मैं म्यूचुअल फंड हूँ, मेरे पास तीस लाख रुपए आए तो मुझे न्यू यूनिट्स इश्यू करना पड़ेगा कितने के हिसाब से, तो वो इश्यू करना पड़ेगा seventy eight point eight four के हिसाब। तो सर तीस lakh divided by seventy eight point eight four, तो सर न्यू यूनिट्स इश्यू करना है हमें three eight zero five one point seven five.
इतना ही आएगा ना यार, three eight zero five one point. मतलब जो कौन था भाई, नाम क्या था उसका, मिस्टर ए। मिस्टर ए को हम नया यूनिट से दे देंगे इतना। अ, बहुत सारे बच्चों ने ना बीच में कभी गलती किया था, मेरे पास क्वेश्चन पेपर उन्होंने पहुंचाया था कि सर यार हमसे हुआ क्या है। उन बच्चों ने क्या कर दिया था कि जो यूनिट्स है ना इसको राउंड ऑफ कर दिया था और उन्होंने लिख दिया था थ्री एट जीरो फाइव टू, क्योंकि उनको लगता था कि शेयर्स राउंड ऑफ होते हैं तो सर शेयर्स कहाँ फ्रैक्शन में होते हैं। तो चलो याद रखना, म्यूचुअल फंड चैप्टर में यूनिट्स को राउंडेड ऑफ मत करना, प्लीज रिक्वेस्ट है। चाहो तो दो डिजिट में लिख देना पॉइंट के बाद, या तो तीन में लिख देना, ज्यादा अच्छा। चले आगे। तो छह लाख यूनिट्स पहले से थे और यूनिट इश्यू किए, और ये जो म्यूचुअल फंड के पास आया पैसा कितना, तीस लाख रुपए, इससे उन्होंने तीन सौ बारह रुपए चालीस पैसे के हिसाब से और शेयर्स खरीद लिया। सवाल ये है एनएवी 78.84 आया था, वापस अगर हम यहाँ शेयर्स कितने हो जाए, थर्टी एट थाउजेंड हो जाए, तो एनएवी में फर्क आएगा कि नहीं आएगा, कि एनएवी इतना ही होगा? सर नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ जाएँगे, हाँ जी नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेंगे, नंबर ऑफ शेयर्स भी बढ़ जाएँगे, यस। और अगर तीस लाख में से ये शेयर्स खरीदने के बाद कुछ कैश बच जाएगा तो वो कैश भी यहाँ आ जाएगा। सवाल ये है एनएवी यही आएगा, एक तारीख की बात कर रहा हूँ या चेंज हो जाएगा? सर आंसर यही आएगा। जब मैं पढ़ा रहा था तो कुछ बच्चों का कहना था सर आंसर डिफरेंस आएगा, डिफरेंस नहीं, वही तो आएगा बेटे। दिख रहा है आपको कितने का चेक दिया, तीस लाख, तो नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ गया, यस सर। अब तीस लाख में से आपने एम के आठ हजार शेयर्स तीन सौ बारह रुपये चालीस पैसे के हिसाब से खरीदे, ठीक है सर। तो बैंक में अभी बचा कितना, इतना। इसके बाद यहाँ शेयर्स लिख दिया और जो भी किया आपने तो आंसर तो उतना ही आएगा सेवेंटी एट पॉइंट एट फोर। और फिर आपसे क्या पूछा है, फिर आपसे पूछा कि चलो भाई जब एक अप्रैल एक फर्स्ट फेब का हो गया तो चलो सेकंड फेब का एनएवी निकाल लो, टाइम पास किया है वो तो हम निकाल ही लेंगे। इस सेकंड फेब का एनएवी निकल गया, ये सेकंड फेब है, यहाँ थर्टी एट थाउजेंड हो गया, नया प्राइस है, कैलकुलेशन आप कर लोगे और आंसर आ गया एटी टू पॉइंट टू।
सर क्वेश्चन में कुछ दम नहीं था, सीरियसली दम नहीं था। तो गलती कहाँ हो सकती थी इस क्वेश्चन में? गलती बस एक ही हो सकती थी कि आप, गलती क्या हो सकती थी? गलती ये हो सकती थी कि आप ये बैंक लिखना भूल जाओ बस, बाकी और कोई गलती नहीं हो सकती। तो नोट कर लेना, बैंक लिख देना, एक इत-, इतनी सी गलती की वजह से क्वेश्चन, क्वेश्चन पूरा गलत हो जाएगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से बोल रहा हूँ, आप बैंक लिखना भूल जाओगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, और एक क्वेश्चन करते हैं, बनाए। यस, देखा Mutual Fund ने कितना यूनिट्स इश्यू किया? दस लाख, दस का एक, मतलब सर हमारे पास आया कितना? हंड्रेड लैक्स। Mutual Fund के पास आया हंड्रेड लैक्स। एक जनवरी को no entry load, load हुआ चार्ज। सर ये है क्या एंट्री लोड? ये करवा दूंगा आपको, आप टेंशन, टेंशन मत लो। और भाई इन्होंने ये हंड्रेड लैक्स में से कितना खर्च कर दिया? नाइन्टी एट लैक्स खर्च किया, मतलब इन्वेस्टमेंट किया। कहाँ कहाँ किया? कुछ के शेयर्स खरीदा, कुछ के गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदा, कुछ के डिबेंचर्स खरीदा और कुछ के टेन परसेंट डिबेंचर, ये, ये है नाइन्टी एट लाख खर्च किया। अभी भी हमारे पास कैश कितना बच गया? कौन सी डेट की बात है? एक जनवरी। ठीक, ड्यूरिंग द ईयर जब आपने ओपनिंग कैश निकाला ना यार, तो कैश में प्लस माइनस करना होता है, ये आप भी जानते हैं। तो लिखा है ड्यूरिंग द ईयर डिविडेंड कितना मिला? बारह लाख। ठीक है सर, ये कैश में प्लस हो जाएगा कि यस, ऑन इक्विटी शेयर्स। और जितना भी इंटरेस्ट मिलना था वो इंटरेस्ट मिल गया। At the end of year, at the end of year equity shares and ten percent debenture are quoted at one seventy five. यहां दिक्कत है, लिखा है सर इक्विटी शेयर्स जो है वो वन सेवेंटी फाइव परसेंट हो गया। अब बच्चों का क्वेश्चन ये था कि सर हंड्रेड इंटू वन सेवेंटी फाइव परसेंट करे कि वन सिक्सटी इंटू वन सेवेंटी फाइव परसेंट। बस यहाँ इतना लिखा है कि इक्विटी शेयर्स जो है वो कोटेड है वन सेवेंटी फाइव परसेंट पर। वन सेवेंटी फाइव परसेंट किसका? फेस वैल्यू का कि मार्केट प्राइस? और आंसर है फेस वैल्यू का। अगर कुछ ना दिया तो फेस वैल्यू का ही वन सेवेंटी फाइव परसेंट बढ़। ओके सर, और डिबेंचर कौन सा वाला डिबेंचर है? सर टेन परसेंट डिबेंचर, ये जो है ये कितने पे कोटेड हुआ? नाइन्टी परसेंट पे।
ठीक है यहाँ तक। अच्छा सर फेस वैल्यू लिखा है, आप क्यों दिमाग चला रहे हो एक्स्ट्रा, सॉरी गलती हो गई, अगर नहीं लिखा होता तो मैं फेस वैल्यू पर लेता। अब बाकी जो इन्वेस्टमेंट है वो कैसे वैल्यूएशन करना है, बोले at par. Find out the NAV per unit given the operating expenses paid during the year, कितना 5 लाख। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड लिखा है तो कैश में से माइनस करना। अभी हमें एनएवी निकालना है और फिर बोल रहा फिर एनएवी निकालिए, वो बात की बात है, पहले एनएवी निकाले। सबसे पहले कैश का काम करना पड़ेगा यार। तो कैश का ओपनिंग बैलेंस कितना था सर, 2 लैक्स, ठीक है ना यार। डिविडेंड मिला कितना, 12 लैक्स, और साथ में जितना भी इंटरेस्ट था सबकी सब मिल गया। और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड लिखा है 5 लाख, तो ये कैश आ गया ten lakh fifty one thousand. उसके बाद सर क्या हुआ, उसके बाद मैंने यहाँ लिखा ten lakh fifty one thousand. Equity shares का बस याद रखना, फेस वैल्यू हालाँकि बोला हुआ तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, और एक 90% पे वैल्यूएशन करना, बाकी सब एट पार। और कैश तो हमने शुरू में ले लिया, तो एनएवी आ गया 10 लाख यूनिट से और एनएवी आ गया 11.551। अब बोल रहा मान लो यार जो फंड है वो 80 पैसा पर यूनिट डिविडेंड के रूप में दे देते हैं, 80 पैसा पर यूनिट, तो एनएवी में कोई फर्क पड़ेगा कि इतना ही एनएवी आएगा सर? तो कैश में से कम हो जाएगा, है ना यार। हाँ सर, 10 लाख इंटू पॉइंट एट, आठ लाख यहाँ से माइनस हो जाएगा। तो एक और काम है कि इसी में से पॉइंट एट माइनस कर दो। यस, बच्चों का कहना है सर जो नेट एसेट आया था, सॉरी नेट एसेट आया था, इसी में से पैड हो रहा है ना, तो चलो इसमें से पैड कर दे, तो ये आ गया divided by number of units, तो एनएवी आ गया 10.751। और मैंने कहा यार जो एनएवी निकला है उसी में से माइनस कर देते 0.8, तो सीधा भी तो आंसर आ जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 6, सिंपल चैप्टर, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर 6 पढ़े क्या? Based on the following information determine the NAV.
of a regular income scheme on per unit basis. NAV निकालना per unit basis. Sir NAV लिख दिया तो वो तो हम पर, हाँ पर वो एनएवी नेट एसेट वैल्यू ये टोटल में भी निकल सकता। अगर मैं कहूँ इस क्वेश्चन में तो ये जो है ना, ये है, ये एनएवी नहीं है, ये एनएवी है, ये नेट एसेट वैल्यू है, और जो निकलता ना वो निकलता एनएवी पर यूनिट। पर खैर हम शब्दों में ना जाए, हमको मालूम है कि वो हमसे क्या मांग रहा है। पढ़े एक बार को लिखा है सर लिस्टेड शेयर्स, ठीक है, और कॉस्ट दे रखा है, ठीक, बीस करोड़, कैश दिया हुआ है वन पॉइंट टू थ्री, कैश दिया है। यहाँ बहुत सारी समस्याएं हैं बच्चों को, इसलिए ध्यान से सुनना पड़ेगा। इसके अलावा बॉन्ड्स एंड डिबेंचर दे रखा है फोर पॉइंट थ्री ऑफ दिस, इसमें से नॉट लिस्टेड, और ये जो दिया ये अनलिस्टेड बॉन्ड है, तो बचा हुआ कौन सा जाएगा, लिस्टेड बॉन्ड से जाएगा। ठीक है सर, बात समझ। और इसके अलावा अदर फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी दिया हुआ है फोर पॉइंट फाइव, डिविडेंड एक्रूड लिखा हुआ है सर, मतलब, मतलब म्यूचुअल फंड को डिविडेंड मिलना बाकी है, म्यूचुअल फंड ने पैसा लगाया होगा बहुत सारी कंपनी में, तो वहां से डिविडेंड मिलना बाकी है, इसलिए उसको बोलते हैं डिविडेंड एक्रूड। सर ये तो एसेट हुई ना, यस। एक्सपेंसेस पेएबल मतलब एक्सपेंसेस देना बाकी है, एक्सपेंडिचर एक्रूड मतलब एक्सपेंडिचर पेएबल, अमाउंट पेएबल और एक्सपेंडिचर एक्रूड का मतलब क्या होता है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, मतलब यार ये लायबिलिटी हुई। नंबर ऑफ यूनिट्स दे रखा है बीस लाख। अब ध्यान से देखना, ये जब का भी दिया है, ये तो कॉस्ट दिया है, अब बोल क्या रहा, current realisable value of fix income security of face value rupees hundred is equal to one zero six point five. Sir इसकी बात हो रही है फिक्स इनकम इसका वैल्यू क्या होगा, क्योंकि ये जो दिखाई दे रहा ये तो कॉस्ट पे दे रहा है, कॉस्ट पे। तो यहाँ लिखा है sir realisable value of fix income security, जिसका फेस वैल्यू है सौ, उसका वैल्यूएशन होगा एक सौ छह पॉइंट फाइव। तो सर यहाँ फेस वैल्यू कुछ दिया है कि कुछ नहीं दिया, यहाँ वन लिखा है, ठीक है। तो इसका वैल्यूएशन कैसे किया, अदर सॉरी फिक्स इनकम फोर पॉइंट फाइव लिखा है शायद, फोर पॉइंट फाइव, इसका वैल्यूएशन करने की कोशिश करो कि यस फोर पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय सौ इंटू एक सौ छः पॉइंट फाइव, तो सर ये आना चाहिए four point seven nine two five, unitary method से मैंने किया, ठीक।
एक सेकंड, अच्छा क्वेश्चन है, इसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत है। अब सुनो कि ध्यान से, मतलब मेरे हिसाब से अदर फिक्स इनकम सिक्योरिटी का वैल्यू होना चाहिए 4.7925। कैसे आया आपको पता? द लिस्टेड शेयर्स, बोले जब हमने ये शेयर्स परचेज किया था उस समय इंडेक्स था 1000 और अभी इंडेक्स हो गया 2300। आप देख लेना, ये मैनेज कर लेना, मेरे टाइपिस्ट ने इधर उधर कर दिया है। ओके सर, जब ये पहले वो था 1000 और अभी 2300 है, और कितने के है इक्विटी 20 करोड़ का, तो इसका वैल्यूएशन हम ऐसा करते हैं 20 करोड़ डिवाइडेड बाय, जब हमने शेयर्स खरीदा था उस समय इंडेक्स कितना था 1000। हम ये मान रहे हैं कि यार बीटा वन है, सर बीटा वन है मतलब हम ये बोलते हैं कि अगर मार्केट बढ़ता है तो हमारा यूनिट्स भी बढ़ेगा। बीटा वन इंस्टीट्यूट ने अगर यहाँ बीटा कुछ और लिख दिया ना 1.2 तो खेल खत्म हो जाएगा, अगर रट्टा मारे हो तो। ट्वेंटी इंटू वन थाउजेंड, पर ऐसा लिखेगा नहीं, आज तक आया नहीं, इंटू क्या कर देंगे 2300, तो ये सर क्या जाएगा, ये इक्विटी का वैल्यू आ जाएगा। Value of listed bonds and debenture, sir bonds and debenture at cost ये है, उसमें से जो लिस्टेड है ये बोले लिस्टेड जो बॉन्ड्स है उसका वैल्यू आप 8 करोड़ ले लेना। और बोल रहा है देयर, और जो अनलिस्टेड बॉन्ड्स हैं, अनलिस्टेड बॉन्ड्स एंड डिबेंचर, उसको 20% कम लेना। तो वन बाई वन करें क्या? यस सर। पहले बात किसकी करेंगे, शेयर्स की। 20 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू 2300, तो आंसर 46 आए। इसमें कोई दिक्कत नहीं है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं, हम मान के चल रहे हैं कि बीटा वन है। मैं उन बातों की, उन चीज़ों के विषय में ज़्यादा बात कर लूँ जिसमें बच्चों को दिक्कत आ रही है। दिक्कत आ रही है एक तो इस पॉइंट में, इसमें दिक्कत आ रही है। बच्चों का कहना था कि सर ये कैश कौन सा बैलेंस दिया है और इस कैश में 1.23 में एडजस्टमेंट होना चाहिए था, कोई डिविडेंड रिसीव्ड हुआ, कोई डिविडेंड पेड हुआ, वो प्लस माइनस क्यों नहीं किया। पहला डाउट ये आया। तो मैं बच्चों से बोला कि देखो भाई, ये कैश मैं कब कह रहा हूं कि ये ओपनिंग कैश है, ये क्लोजिंग कैश है। हुआ सर, ये सब चीज आप ओपनिंग ले रहे हो, इसको आप क्लोजिंग कैसे ले सकते हो? मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि ये सारी चीजें मैं ओपनिंग नहीं ले रहा हूं, इन सारी चीजों में लिखा हुआ है कि जब हमने रिकॉर्ड किया था उस समय कॉस्ट क्या था, ठीक है। दूसरी बात, अगर आप कह रहे हो कि सर ये, अ, ओपनिंग कैश है, इसमें डिबेंचर का इंटरेस्ट ऐड करना चाहिए, तो क्या ऐड करोगे? डिबेंचर का कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है क्या? बेकार की बात है। मैं बस बोल रहा हूं कि इसका जो वैल्यूएशन बताया साफ साफ लिखा है कि कॉस्ट है, बस कैश के आगे कुछ नहीं लिखा। बच्चे कह रहे ओपनिंग कैश तो ओपनिंग कैश ले लिया, चलो ठीक है, तो इसकी ट्रांजेक्शन बीच की कहां से लोगे? डिविडेंड, डिविडेंड कुछ रिसीव्ड हो रहा है क्या? क्या इंटरेस्ट रिसीव्ड हो रहा हो तो रहा, पर कितना? दिक्कत है ना यार, इसलिए ये क्लोजिंग कैश है, पहला दिक्कत। ठीक है सर, पहली प्रॉब्लम खत्म। सर साफ लिखा कि अनलिस्टेड जो बॉन्ड्स है उसका जो वैल्यूएशन करेंगे 20% कम में, ठीक है सर, ये बात हमको समझ में आती है। सर लिस्टेड बॉन्ड का, लिस्टेड बॉन्ड का वैल्यू दिया है 8 करोड़। जो सबसे ज्यादा समस्या आई बच्चों को वो इस पर आई, अदर फिक्स इनकम सिक्योरिटी। हाँ सर, क्योंकि आपके हिसाब से तो 4.7925 वैल्यू आया। यस, वो कैसे निकाला था मैंने सर? आपने निकाला था 4.5 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 106.25। पर भाई साहब आईसीएआई क्या ले रहा सर? आईसीएआई तो वही ले रहा है, मतलब कॉस्ट पे ले लिया। क्यों? क्योंकि यहां नीचे लिख दिया, गलत है, लिखा ही गलत है, हमको लेना पड़ेगा, हम चैलेंज नहीं कर सकते। साफ साफ लिखा है कि अदर फिक्स इनकम सिक्योरिटी को आपको कॉस्ट पे लेना है। तो सर वैसे तो यार कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्चुअल रियलाइजेबल वैल्यू पर लेना है, पर लास्ट में लिख दिया कि आपको कॉस्ट पे लेना, तो हम चैलेंज कर नहीं सकते। ठीक है जी, ध्यान रखना इस बात को, प्लीज इस बात को ध्यान रखना। मुझे नहीं करवाना Mutual Fund में रिवीजन, सब आता है आपको, मुझे बस इतना बताना कि कहाँ कहाँ आपको बातें याद रखनी, उन चीजों से गलती ना कर दो आपको। बाकी क्वेश्चन में कुछ था नहीं, इसके बाद तो सब कर लिया होगा आपने, बाकी कुछ नहीं है। Expenditure accrued, amount payable, dividend accrued, ये सब काम करके नंबर ऑफ यूनिट्स से डिवाइड कर दिया तो ये आ गया एन। ठीक है, Mutual Fund में बहुत ज़्यादा फोकस रिवीजन की तरफ कम, क्योंकि कैलकुलेशन कर लोगे आप, किस किस चीज़ों को याद रखना उस पर फोकस ज़्यादा रहेगा। ठीक है, चले अगले क्वेश्चन। यस, बच्चों को थोड़ा सा दिक्कत आ रहा था कि सर ये एंट्री लोड क्या होता है और एग्जिट लोड क्या होता है। एंट्री लोड और एग्जिट लोड। यार देखो, हमने एनएवी निकाला आज का, सर एनएवी आ गया 45.50, ठीक है। अब यार कोई यूनिट, कोई आया इन्वेस्टर, बोलता है यार मुझे यूनिट्स खरीदना, तो खरीद लो, आ जाओ, पर 45 का नहीं यार, उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा ट्रांजैक्शन कॉस्ट है, वो एक्स्ट्रा हम चार्ज करेंगे आपसे। मतलब अगर हम बेचेंगे तो और ज़्यादा में बेचेंगे। मैं म्यूचुअल फंड हूँ ना यार, फॉरेक्स में भी तो वही करता था, बैंक बेचता था तो और ज़्यादा में। तो मैं दुकानदार हूँ, मैं कहता हूँ यार जो प्राइस है, जो एक्चुअल कॉस्ट है, जो एक्चुअल कॉस्ट है उससे ज़्यादा में ही बेचेंगे हम लोग। उसको बोलते हैं हम एंट्री लोड। आइए एंट्री लीजिए, हम बेचेंगे तो ज़्यादा में एंट्री लोड बोलते हैं। और एंट्री लोड दिया रहेगा क्वेश्चन में, हमको बस जो एनएवी है उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड करके बेचना हो। This is entry load. ठीक है यार सर, इसको और क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं front end end load. Front end, आइए आगे से आइए और पीछे वाले दरवाजे से जाइए, एग्जिट। अच्छा, जब एंट्री ले रहा है तो एंट्री लोड, या इसको बोलते हैं फ्रंट एंड लोड, बस ये बात लगा। तो म्यूचुअल फंड, मैं म्यूचुअल फंड के एंगल से बात कर रहा हूँ, जब वो बेचता है तो एंट्री लोड चार्ज करता है या फ्रंट एंड लोड चार्ज करता है, वो करता है एनएवी प्लस जो भी लोड होगा, तो ये आगे इसको बोलते हैं public offering price, public offering price या इश्यू प्राइस, जो बोलना है बोल सकते। अब आया फिर से यूनिट होल्डर, बोलता सुनो ना ये यूनिट हम वापस कर रहे हैं तो प्लीज़ हमें पैसे दीजिए। मैंने कहा पैसा जो कॉस्ट है वो नहीं दूँगा, थोड़ा सा कम दूँगा। अच्छा सर, मतलब बेचेंगे तो और ज़्यादा महँगे में और वापस खरीदेंगे तो कम में खरीदेंगे, यस। इसलिए इस लोट को, एग्जिट लोट को या बैक एंड लोट को माइनस करते हैं और ये आ जाता है। सर इसको पब्लिक ऑफरिंग प्राइस नहीं बोलते, वैसे इसको रिडेम्पशन प्राइस बोलते हैं, बस आपको याद रखना है। मतलब सर एंट्री लोड प्लस होता है और एग्जिट लोड माइनस होता है, कॉमन सेंस है यार, इसको मुझे रटवाने की बात है। क्वेश्चन नंबर 8 पे अच्छा क्वेश्चन था, आ, बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे और सर किस बात से हो गए थे वो मैं समझा दूँगा। कुछ एस फंड स्कीम है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स लिखा है और यहाँ कितनी कंपनी है सर, 5 कंपनी है, 1 2 3 4 5 कंपनी, ठीक है। इसके अलावा बॉन्ड्स में भी आपने इन्वेस्ट किया और ये 2 लिस्टेड और अनलिस्टेड, नंबर ऑफ यूनिट्स दिया, एक्सपेंसेस पेड दिया और कैश के विषय में कुछ नहीं बोला तो मैं क्या मान के चलूँगा, क्लोजिंग कैश। और market expectation on listed bond दिया है 8.842%।
ठीक है सर, ये क्या चक्कर है समझेंगे। इसके अलावा फंड ने कुछ एक्सपेंसेस इनकर्ड है, वो एक्सपेंसेस भी दे रखे, एक्सपेंसेस इनकर्ड भी दे रखे। अब क्या है, अब नीचे देखना पड़ेगा आपको क्या दिया हुआ। उसने कहा जब हमने फार्मास्यूटिकल कंपनी के शेयर्स खरीदे थे, क्योंकि ये कॉस्ट पर है, तो जब खरीदा था उस समय इंडेक्स 300 था, अब इंडेक्स 500 है, तो जुगाड़ हो सकता है, वैल्यू निकल सकता है। ऐसे ही पूरे के पूरे इक्विटी का हम वैल्यू निकाल लेंगे, तो वही काम किया होगा। तो पहला काम सर आगे और पढ़ाऊँगा कि मैं पढ़ाऊँगा बेटे, टेंशन मत लो, मैं पहले फॉर्मा शायद आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा सा, या तो इस तरह से हमने वैल्यू निकाल फार्मास्यूटिकल, ठीक है, ठीक है सर। अब दूसरी बात जो सबसे ज्यादा खाए जा रही है, सुनना बेटे, बोल रहा है आ-, आठ हजार fourteen percent bonds fifteen thousand each, और ये दिया है ट्वेंटी फोर, और मार्केट एक्सपेक्टेशन लिस्टेड बॉन्ड का दे रखा है eight point eight four two percentage. तो पहले मुझे ऐसा लगा था, सुनना ध्यान से बेटे, सुन लो सुन लो, मुझे ऐसा लगा था सर यार हम, अ, वो निकाल रहे हैं, हम, हम बॉन्ड्स को मान रहे हैं कि परपेचुअल बॉन्ड्स है, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा है, इसलिए तो मार्केट एक्सपेक्टेशन दिया था। ध्यान से समझना यार इस पॉइंट को। तो मुझे ऐसा लगा यार एक काम करता हूँ ना, बॉन्ड का फेस वैल्यू कितना है फिफ्टीन थाउजेंड इंटू फोर्टीन परसेंट, तो फिफ्टीन थाउजेंड इंटू फोर्टीन परसेंट, तो मैंने कहा यार इंटरेस्ट आ गया ट्वेंटी वन हंड्रेड, है ना, और उसको मैंने जो डिवाइड कर दिया, मैंने कहा चलो प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, और कितना आ गया eight point eight four two percent. किसी को ये पता है कि प्रेजेंट वैल्यू वाला कॉन्सेप्ट? और सर मल्टीप्लाई किए, एक बॉन्ड का प्रेजेंट वैल्यू निकलेगा और इसको एट थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दी। लेकिन और भी दिक्कत है, मैंने कहा यार पंद्रह हज़ार का एक बॉन्ड है, ये फेस वैल्यू, और आठ हज़ार बॉन्ड है, जब मैं फिफ्टीन थाउजेंड इंटू एट थाउजेंड करता हूँ तो इधर तो ट्वेल्व आ रहा है और जबकि यहाँ ट्वेंटी फोर है। फिर मैंने कहा हो सकता है ये मार्केट वैल्यू, मतलब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है इसमें, अगर आप प्योर कॉन्सेप्ट के साथ करोगे तो नहीं होगा। सर इंस्टीट्यूट क्या बोलता है, हम ज़्यादा दिमाग नहीं चला रहे हैं। उन्होंने क्या करा, उन्होंने कहा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर एट यूनिटरी मेथड से कर रखा है। यूनिटरी मेथड जैसे इसका किया ना यूनिटरी मेथड, वैसे ही कर रखा। मतलब सर ये देखो ट्वेंटी फोर कितना परसेंट है, फोर्टीन और divided by eight point eight four two percent, answer कितना आ जाएगा थर्टी एट। यूनिटरी मेथड। अच्छा सर क्या कहना चाहता, वही कहना चाहता है कि भैया ट्वेंटी फोर पर ट्वेंटी फोर करोड़ जो कि मार्केट के हिसाब से कितना रेट है एट पॉइंट एट फोर टू, पर हम जो दे रहे हैं वो तो हम ज्यादा दे रहे हैं ना, फोर्टीन दे रहे हैं, तो हमारे इस बॉन्ड की वैल्यू तो ज्यादा होना चाहिए, हम ज्यादा दे रहे हैं तो ज्यादा होना चाहिए। इसलिए उन्होंने यार ट्वेंटी फोर है मार्केट के हिसाब से एट पॉइंट एट फोर टू, पर हम तो ज्यादा दे रहे हैं, तो फोर्टीन के लिए बताओ कितना होना चाहिए। उस हिसाब से यूनिटरी मेथड से निकाला। कुछ बच्चों का कहना है नहीं सर ये गलत है, कुछ बच्चों का कहना है कि हम प्रेजेंट वैल्यू तरीके से निकालेंगे। देखो उन्होंने कैसे निकाला, बोले सर सीधा ट्वेंटी फोर, जो कि गलत है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप कह रहे हो चलो कॉन्सेप्ट से चलते तो चलो, क्या ट्वेंटी फोर का फोर्टीन परसेंट इंटरेस्ट, ट्वेंटी फोर का फोर्टीन परसेंट इंटरेस्ट, तो सर ये आ गया थ्री पॉइंट थ्री सिक्स, और इसको डिस्काउंटिंग करना परपेचुअल, तो डिवाइड किससे कर देंगे eight point eight four two percent से, आंसर आ जाएगा। हाँ हंड्रेड परसेंट आंसर आ जाएगा। फिर बहुत सारे क्वेश्चंस भी आएंगे कि यार इंटरेस्ट तो फेस वैल्यू पे होता है, ज़्यादा दिमाग मत चलाना, यूनिटरी मेथड से कर, और वही मैंने भी किया। अनलिस्टेड बॉन्ड है, कैश के विषय में कोई बात ही नहीं है, और एक्सपेंसेस पेबल है। बच्चों का और एक क्वेश्चन आया था इसमें कि सर कैश जो है ना थ्री, यस, उस कैश में से ये एक्सपेंसेस इनकर्ड माइनस होने चाहिए, एक्सपेंसेस इनकर्ड माइनस होने चाहिए। और मेरा ये कहना है क्योंकि ये क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है, उसमें सब जो माइनस होना था वो हो गया, तो जा दिमाग मत चलाओ, कुछ नहीं करना, थ्री का थ्री करना। याद रखना ये भी एक दिक्कत है। फिर एक्सपेंसेस पेएबल लाइबिलिटी है, माइनस हो गया, तो नेट एसेट्स आ गया, और नेट एसेट्स में से नंबर ऑफ यूनिट्स, तो ये आ गया एनएवी पर यूनिट। ठीक है यहाँ तक, ओके सर बात समझ में। सर ये एक्सपेंसेस पेबल का किया क्या है, कुछ नहीं किया, इग्नोर। हालांकि इससे मैं एक्सपेंसेस रेशियो निकालना सिखा दूंगा, पर इस क्वेश्चन में मांगा नहीं है तो क्या सिखाऊं। एक्सपेंसेस रेशियो करके एक होता है, देख लेना रेगुलर क्लास में करो। ओके सर, तो फाइनली हमारा काम हो गया है क्या? पहले नेट एसेट वैल्यू, फिर नेट एसेट पर वैल्यू। ठीक है सर, अब आखिरी बात क्या मांगा था क्वेश्चन में?
ध्यान से समझना। लास्ट बोले आपको अब निकालना है net return if the period of consideration is four years. बोले भाई नेट रिटर्न निकालना है और जो इन्वेस्ट किया ना वो फोर इयर्स के लिए किया है, एनएवी निकालना। And the fund has distributed और डिस्ट्रीब्यूट किया है दो रुपए per unit per year as cash dividend during the same period. चलो तो काम कैसे हुआ सर, सुनना दिया। अब आखिरी बात करने जा रहा, एनुअल रिटर्न कैसे निकाल, आपने क्या एनएवी निकाल चुके हैं closing? Yes sir. Closing NAV कितना आया था सर? 93 आया था। बेटे सुनोगे ध्यान से, 93 यहाँ से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। चार साल बाद एनएवी आया था सर 93। चार साल पहले क्या एनएवी था? चार साल पहले, तो इनका ये कहना है चार साल पहले का एनएवी कैसे निकाले? तो यार चार साल पहले शेयर्स खरीदा था और क्योंकि वो कॉस्ट पे ही खरीदा होगा तो इन सबको ऐड कर दिया, divided by number of units कर दिया, तो ये आ गया ओपनिंग एनएवी। बोले कुछ तो जब खरीदा था तो इस समय कॉस्ट ये था और वो हो गया, और साथ में बॉन्ड्स भी खरीदा था, तो टोटल एनएवी आ गया 54.52 और टोटल चार साल में डिविडेंड मिला है आठ रुपए। तो क्या आप रिटर्न निकाल सकते हो? यस। कैसे निकालते? P one minus P zero plus income divided by P zero into hundred. पढ़ा है ऐसा नहीं? फिर से बोल रहा हूँ, काश आपको समझ में आ जाए। चार साल पहले का एनएवी क्या था, तो मैंने मान के चला कि जो भी खरीदा है वो चार साल पहले खरीदा होगा और कॉस्ट पर ही खरीदा होगा, तो सबको जोड़ दिया, divided by number of units करा तो ये आ गया। ये चार साल पहले का एनएवी है, चार साल बाद का तो निकाल चुके हैं, बीच में डिविडेंड भी पेमेंट हो रहा है, अब तो रिटर्न निकल ही जाएगा। वही मैंने यहाँ काम किया ट्वेंटी वन पॉइंट, ठीक है। तो ये एनएवी कैलकुलेशन था जो हमने डिस्कशन किया, एनएवी कैलकुलेशन। क्वेश्चन में कुछ खास बात थी, क्वेश्चन में कुछ खास बात, इस क्वेश्चन में तो दिक्कत थी। इस क्वेश्चन में सबसे बुरा तो ये है भाई यार, इस क्वेश्चन में सबसे बुरा ये है कि ये एक्सपेंसेस को इसने इग्नोर कर दिया। हालाँकि लिए इसके लिए एक पॉइंट पूछा होना चाहिए था, एक्सपेंसेस रेशो, और एक्सपेंसेस रेशो मतलब expenses per unit divided by NAV. इन एक्सपेंसेस को जोड़कर एक्सपेंसेस पर यूनिट निकाल लीजिए, डिवाइडेड बाय एनएवी कर दीजिए, आंसर आ जाए। सर एनएवी कौन सा करना हो, एवरेज कर लीजिए, opening plus closing divided by two.
ठीक है सर, तो पहला काम हो गया एनएवी कैलकुलेशन। आगे चले, टाइम लगेगा, दो घंटे लग जाएँगे मुझे ऐसा लग रहा, पर क्या करूँ मैं भी मजबूर हूँ यार, मतलब कुछ छूटे ना, इस, इस हिसाब से करवा रहा हूँ। तो पॉइंट नंबर टू करें, रिटर्न का कैलकुलेशन। रिटर्न का कैलकुलेशन सिंपल है, change in NAV, yes NAV अभी पैसा लगाया था तो एनएवी कितना था, और जब रिडीम्ड कर रहा हूँ तो एनएवी कितना होगा, प्लस डिविडेंड इनकम, मतलब यार म्यूचुअल फंड डिविडेंड के रूप में हमको पैसा देता है, प्लस कैपिटल गेन इनकम, वो जो एसेट या स्टॉक बेचता है उससे जो कैपिटल गेन मिलता है ना वो भी हमको डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, और डिवाइडेड बाय क्या करोगे, ओपनिंग एनएवी इंटू हंड्रेड, बस परसेंटेज। अगर आप ये मंथ में काम कर रहे हो तो मंथली रिटर्न आ जाएगा, वन मंथ का एनएवी का डिफरेंस तो मंथली रिटर्न, कभी कभी उसको एनुअलाइज रिटर्न मांग लेता है, सिंपल टॉपिक है, कुछ है नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो एनएवी कितना था सर, ट्वेंटी रुपीज़, कब, बिगिनिंग में, और हो कितना गया सर, ट्वेंटी पॉइंट जीरो सिक्स, और बीच में ये डिस्ट्रीब्यूट भी हो रहा और आपसे मंथली रिटर्न मांग रहा, तो मेरे ख्याल से इसको समझाने की जरूरत नहीं, पर मंथ, ठीक ठीक है सर, टाइम पास नहीं करेंगे, आगे चलते। क्वेश्चन नंबर टेन अच्छा है करने के लिए, क्वेश्चन नंबर टेन अच्छा है, प्लीज कर लेना। इन्वेस्टर परचेस कितना यूनिट्स सर, थ्री हंड्रेड यूनिट, कितने में है, ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव, कब, इकतीस दिसंबर दो हज़ार, ठीक एक साल बाद एक रुपये पच्चीस पैसे डिविडेंड के रूप में मिला और एक रुपये मिला हमको कैपिटल गेन के रूप पर यूनिट, और एनएवी इकतीस दिसंबर को हो गया तेरह रुपये। तो क्या हमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकल सकता है? यस, और ये तो एक साल का ही पीरियड है तो सर निकल जाएगा। Thirteen minus twelve point two five plus one plus one, ठीक आ गया sir twenty four point five percent. पहले वाले पॉइंट में दिक्कत नहीं है, दिक्कत है सेकंड पॉइंट। पढ़े क्या, पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, point number two important, तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट फिर से निकालना इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस, और लिखा if all dividend and capital gain distribution are reinvested into additional units at 12.50। ये बात इंपॉर्टेंट कि सर किसी पर्सन के पास पहले से 300 यूनिट्स था और उसने 12.25 के हिसाब से खरीदा था, सर पहले से 300 यूनिट्स था, यस, और खरीदा था 12, तो इट मीन्स उसने सर इन्वेस्टमेंट किया था 3675। अब बीच में उसको एक दो रुपए पच्चीस पैसे, 1.25 डिविडेंड और 1 रुपए कैपिटल गेन, तो 2.25 की कमाई हुई और उसके पास 300 यूनिट्स है, उसके हिसाब से उसको 675 मिला और उसने 675 का और यूनिट्स खरीद लिया। कितने के हिसाब से? बोले बारह रुपए पचास पैसे के हिसाब। तो उसके पास यूनिट्स था 300 और यूनिट्स खरीदा 54, तो उसके पास टोटल मिलाकर 354 यूनिट्स हो गया और उसको रिडीम्ड कर दिया उसने 13 के हिसाब से, तो 4602। ठीक है, अब सवाल है कि उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट सर लगाया था 3675, आया 4602, तो बच्चों का कहना सर ये भी तो मिला बेटे, ये जो मिला उसको इसी में ऐड कर दिया ना, तो इसको तो मैं अभी इग्नोर करके चलूंगा क्योंकि ये तो यही इसमें इंक्लूड हो गया, ये वाला जो मिला था वो तो इसी में जुड़ गया। तो अब सीधा सीधा 4602 minus 3675 divided by 3675 into 100, final answer आ गया 25.2। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13, ऐसे क्वेश्चन पता नहीं इंस्टीट्यूट जनरली पूछता, क्यों पूछता है नहीं मालूम, पर पूछता है। सर देख ले कि एक बार, यस देखा, mister A has invested in 3 mutual fund scheme as per detail below. बोले ऐसा है कि जो म्यूचुअल फंड ए है उसमें 1 दिसंबर 20 को पैसा लगाया गया, यहाँ एक एक बीस को लगाया गया, यहाँ 1 मार्च 2020 को लगाया गया, अलग-अलग डेट में लगाया गया। ठीक है sir. Amount of investment please इसको ठीक कर लेना, ये 50,000 है, ये 1 लाख है और ये 50। सर एनएवी एट और एनएवी जब किया तब यहाँ दस रुपये पचास पैसे था, यहाँ दस रुपये था और यहाँ भी दस रुपये। और सर 31 मार्च 2010 को डिविडेंड भी मिला 950, 1500 और यहाँ डिविडेंड नहीं मिला, नील है नील।
इसको ठीक से रीड करना तभी होगा। और सर एनएवी था ये ये, ये। What is the effect, important है सर, इफेक्टिव यील्ड का मतलब क्या होता है? और per annum basis, per annum basis पे इफेक्टिव यील्ड बोले चाहे कुछ भी क्यों ना बोले, हमें एनुअल रिटर्न निकालना पर एनम है ना, तो हमें एनुअल रिटर्न, एनुअल रिटर्न। अब क्वेश्चन कैसे किया जाए तो सुनोगे, अब सुनना। तो पैसा लगाया था कब? एक दिसंबर। कितना रुपए लगाया था? फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड लगाया। सर जब लगाया था उस समय एनएवी कितना था? टेन रुपीज फिफ्टी पैसा। सर डिविडेंड के रूप में नाइन फिफ्टी मिल रहा है एक यूनिट पे नहीं, टोटल में। और फिर से सर लास्ट में एनएवी हो गया दस रुपये चालीस पैसे। यस। अब इसको किया कैसे जाए? एक तरीका ये है कि जो यूनिट्स निकालेंगे लास्ट में दस रुपये चालीस पैसे से मल्टीप्लाई। एक तरीका ये है कि यार एक काम करते हैं ना, हम इसको भी पर यूनिट कर लेते हैं, बहुत सारे तरीके, पर मैं क्या कर रहा हूँ, जो एक बार यूनिट्स निकाल लेते हैं, 950 को एज इट इज रहने देते हैं, एक बार यूनिट्स निकाल लेते हैं कि नंबर ऑफ यूनिट्स कितना, और उसको दस रुपये चालीस पैसे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो लास्ट में कितना बैलेंस आ जाएगा वो निकल जाएगा। मैं सीधा सीधा काम कर रहा हूँ, देखो यहाँ ध्यान। मैंने कहा यार लगा कितना रहा, बोले पचास हजार, ठीक है। और जब पचास हजार लगाए उससे एनएवी कितना था, बोले दस रुपये पचास। उस हिसाब से क्या नंबर ऑफ यूनिट्स निकल जाएगा, यस। और उसको मल्टीप्लाई कर दिया मैंने दस रुपये चालीस पैसे, तो ये क्लोजिंग वैल्यू आ जाएगा। ठीक, ये वाला भी ऐसे ही किया, ठीक ये वाला भी वैसे। अब हमें टोटल में सब चीज पता है, टोटल में, पर यूनिट नहीं, टोटल में पता लग गया। टोटल में ये पता लग गया कि पचास हजार लगाया था, टोटल में ये पता लग गया कि नौ सौ पचास रुपए डिविडेंड के रूप में आ रहा है, और टोटल में ये पता लग गया कि अब हमको दिन, ये जो रिटर्न निकलेगा वो कितने दिन का निकलेगा ये भी इंपॉर्टेंट है, वो बाद में सोचेंगे सर पहले रिटर्न निकाल, नहीं बाद में क्या इन्होंने अभी किया, ध्यान से देखना। सर एक दिसंबर 2009 को लगाया था और 31 मार्च 2010 डेज काउंट कर लीजिए। सर दिसंबर से काउंट करें क्या, दिसंबर का 31, जनवरी का 31, फेब का 28 और मार्च का 31, 121 डेज। तो अब मुझे एनुअल रिटर्न निकालना है, ये निकाला मैंने, और ये है 121 दिन का, तो 365 डे का कितना, चाहो तो आप अल्टरनेटिव 360 डेज भी ले सकते हो, क्वेश्चन में कुछ नहीं। तो ये जो निकलेगा ये आ गया एनुअल रिटर्न।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन में क्या खास बात है? इस क्वेश्चन में बस इतना है कि हम लोगों को एक तो, अ, सिर्फ दिक्कत होगी कि यार पर यूनिट बेसिस पे निकाला जाए कि टोटल में निकाला जाए। आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, मैंने टोटल में निकाल कर काम कर लिया। Question number 12, the following information is extracted from study mutual fund scheme. अच्छा क्वेश्चन है। एनएवी बिगिनिंग का दे रखा है 65.78, ये माइनस नहीं है, बिगिनिंग का है, डैश से हुआ 65.7। ठीक है सर। एनुअलाइज रिटर्न दे दे, बोले रिटर्न निकाल कर दे दिया भाई हमने, और डिस्ट्रीब्यूशन इनकम भी दे रखा है, दोनों 50 पैसे और 32 पैसे। You are required to calculate the month end NAV, month end sir opening NAV मालूम है, क्लोजिंग एनएवी निकालना है, उसको एक्स ले सकते हैं, लेकिन ये एनुअल रिटर्न है और ये बोल रहा है मंथली रिटर्न। हम मंथली रिटर्न निकल सकते हैं कि सर 15 into one by twelve, monthly, monthly return निकल गया 1.25 पर, और फॉर्मूले में डाल देंगे। और जो काम करना है वो आपको 2 डेसिमल प्लेसेस तक काम करना, और बोले कमेंट, वही काम किया मैंने। सबसे पहले ये जो फॉर्मूला है ये तो होल्डिंग पीरियड, इसको होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी बोलते हैं, होल्डिंग पीरियड रिटर्न का है। तो सबसे पहले मैंने एनुअल रिटर्न को कन्वर्ट कर दिया मंथली रिटर्न का, और उसको यहाँ लिख दिया, परसेंटेज हटा के यहाँ लिख दिया। और क्लोजिंग एनएवी को क्या मान लिया, एक्स। ओपनिंग एनएवी दिया है, ये भी दिया है, ये भी दिया है, और यहाँ हमेशा कौन सा एनएवी आएगा, ओपनिंग। और इसकी हेल्प से आंसर निकाला तो ये भी आ गया 65.78 और ये भी था 65.7। तो कमेंट बोला तो कमेंट में कुछ नहीं लिखा, बोले एनएवी में कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है सर, इस क्वेश्चन में क्या हो गया था बच्चों को दिक्कत, दिक्कत ये हो जा रही थी इस क्वेश्चन में, मैं मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, पढ़ाते समय बच्चे क्यों डर रहे थे, इसलिए डर रहे थे क्योंकि उनका आंसर क्लोजिंग एनएवी भी 65.78 आया था, ओपनिंग भी, तो वो ऐसा लग रहे थे पता नहीं यार हमसे कोई गलती हो रही। ये होता है, होता है सर। और एक क्वेश्चन बनाए कि फिर हम 2 मिनट का ब्रेक ले लेंगे। हाँ, और एक क्वेश्चन बनाते। क्वेश्चन नंबर 16, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पढ़े। Mister Y has invested in P mutual fund as per the following details. अभी वाला क्वेश्चन जैसा ही है।
जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एक्स की बात कर रहे हैं, ये मेरे टाइपिस्ट ने गलती किया है तो प्लीज़ इसको ठीक कर लेना। इन्वेस्टमेंट किया है दो लाख रुपए, और जब इन्वेस्टमेंट किया था उस समय था एनएवी दस रुपये तीस पैसे, डिविडेंड सिक्स थाउजेंड मिला और क्लोजिंग एनएवी दिया है ten point two five percent और इफेक्टिव यील्ड दिया है नाइन पॉइंट सिक्स सिक्स। ये परसेंटेज होना चाहिए, हाँ परसेंटेज होना, ऐसे ही सारी चीज़ों का दिया है। मांग क्या रहे हैं सर? और one year is equal to तीन सौ पैंसठ दिन भी लिखा हुआ, बहुत अच्छी बात। Mister Y has misplaced the documents of his investment and help him in finding the date of his original investment after ascertaining the following. Sir बोल क्या रहा, बोल ये रहा है भाई कि ये जो रिटर्न है ये पूरे तीन सौ पैंसठ दिन का, ठीक है, इनको ये नहीं मालूम कि ये जो भी एनुअल रिटर्न निकल रहा है नाइन्टी जो भी है, उनको ये नहीं मालूम कि किस दिन इन्वेस्टमेंट किया था। और बोले पहला काम ये होगा कि ये चीजें निकालो उसके बाद करना, वो बात बाद में सोचना, पहले ये चीजें निकालो। चलो भाई पहले ये तो बता दो कि क्या-क्या चीजें निकालो। बोले सबसे पहले नंबर ऑफ यूनिट्स निकालिए, हर एक स्कीम में नंबर ऑफ यूनिट्स कितना। सर दो लाख लगाया था और जब लगाया था उस समय एनएवी था दस रुपये तीस पैसे, तो डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। ऐसे इसमें भी डिवाइड करेंगे, हाँ पहला काम तो हो गया, चलो दो नंबर तो मिला, तो पहला काम मैंने वही किया, पहला काम नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल। मेरे ख्याल से इसमें कोई समस्या नहीं हो। दूसरा काम टोटल एनएवी निकालना है, टोटल एनएवी। अब यार टोटल एनएवी ओपनिंग निकालना है कि क्लोजिंग निकालना? ओपनिंग निकालना ही नहीं है, ओपनिंग की बात तो पक्का नहीं करेगा क्योंकि ओपनिंग तो दिया हुआ है, और टोटल एनएवी शब्द दिया है, टोटल एनएवी, इसमें थोड़ा सा दिक्कत है, पर सर क्लोजिंग एनएवी दिए रखा है कि क्लोजिंग, तो सर शायद टोटल एनएवी ऐसा बोल रहा होगा कि नंबर ऑफ यूनिट्स को मल्टीप्लाई कर देते इससे, तो यह आ जाएगा एनएवी। हाँ एनएवी पर यूनिट है ना यार, हाँ सर शायद शायद नंबर ऑफ यूनिट्स को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एनएवी आ जाएगा। वो क्या कर रहा, नंबर ऑफ यूनिट्स जो है उसको इससे तो मल्टीप्लाई कर रहा है और स्कीम एक्स और स्कीम वाई और स्कीम जेड तीनों को ऐड कर दे रहा है और जो आ रहा है उसका नाम दिया उसने टोटल एनएवी, मतलब निकालना तो क्लोजिंग ही।
तो जितना भी यूनिट्स आया है उसको उसने क्लोजिंग एनएवी से मल्टीप्लाई कर दिया और तीनों को ऐड कर दिया और इसका नाम दिया टोटल एनएवी। तो प्लीज ये याद रख लेना, इंडिविजुअल मत करना, सबको ऐड कर देना। तो ये आ गया टोटल एनएवी। तो दो काम हो गए हमारा। इसके अलावा टोटल यील्ड मिल रखा है। टोटल यील्ड, जब टोटल एनएवी समझ में आ गया तो टोटल यील्ड तो समझ में आ गया। सर इन सबको ऐड कर देंगे, जब सबकी बात करें, जब टोटल की बात करें तो ऐसे ही टोटल करेंगे। मतलब सर दो लाख दो लाख प्लस चार लाख, तो सर टोटल आ गया आठ लाख। और टोटल एनएवी निकाल रखा है हमने, बस डिविडेंड को भी टोटल मार लेंगे तो टोटल यील्ड आ जाएगा। तो वही किया, एक तो ये लिखा और आठ लाख डिवाइड बाय और डिविडेंड को टोटल मारा तो ये आ गया टोटल यील्ड। इसमें भी दिक्कत नहीं, जो जो मांग रहा हम निकालते जा रहा। अच्छा क्वेश्चन है बेटे, प्लीज। अब आ गया, बताइए number of days in investment held, वही तो चीज चाहिए था कि बताइए एक्स को कितने दिन के लिए हेल्ड कर। अब सुनो ध्यान से, ध्यान से समझना, एक्स का रिटर्न निकाल। जब एक्स का लास्ट में एनएवी कितना है सर, ये हाँ बोलो, हाँ एक्स में शुरू में कितना लगाया था सर? शुरू में एक्स में लगाया था हमने दो लाख, ये कहाँ से मिल गया? ये यहाँ से मिल गया सर, ठीक है। और एक्स का डिविडेंड के रूप में कुछ मिल रहा है क्या? यस सर, एक्स का डिविडेंड मिल रहा है सिक्स थाउजेंड। सिर्फ एक्स की मैं बात कर रहा हूं अभी, तो क्या एक्स का यील्ड निकल सकता है? यस, पर ये जो यील्ड निकलेगा ये उस पर्टिकुलर पीरियड के लिए का ही निकलेगा जितने पीरियड के लिए आप होल्ड कर रहे हो। आप इसको होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी बोल सकते हो। एक्स का मैंने होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला, ये मालूम है, ये मालूम है, ये मालूम है, ये भी मालूम। और एक्स का होल्डिंग पीरियड निकला मेरा two point five one five four, four five sorry. यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? अब यार मुझे मालूम है कि नाइन पॉइंट सिक्स सिक्स आता कैसे, कैसे आता है, एनुअलाइज रिटर्न कैसे निकाल सर? वो ऐसे निकालते हैं, ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न है एक्स डे का तो तीन सौ, क्योंकि पर एनम निकालना है, तो इस फॉर्मूले के बैक कैलकुलेशन से ये आ जाएगा, डेज आ जाएगा। सर ये कितने दिन का, यही तो निकालना है, two point five one four five कितने दिन का ये नहीं मालूम, हाँ तीन सौ एनुअलाइज ऐसे निकालते हैं, तो इसको मैंने एक्स ले लिया तो ये आ गया नाइन्टी फाइव डेज।
इट मीन्स कि एक्स जो होल्ड किया है ना वो 95 डेज के लिए किया है। बैक कैलकुलेशन से डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट निकल जाएगा। ठीक है, ऐसे ही वाई का और जेड का काम निकाल रहे हैं। ठीक है, अब डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे निकाल, सर क्लोजिंग है थर्टी फर्स्ट मार्च 2018, उससे 95 डेज पहले चलते हैं, तो माइनस करोगे, पहले मार्च वाला कम कर देंगे 31, फिर फेब वाला 28, फिर जनवरी वाला 31, तो टोटल 95 डेज पीछे जाना है, तो 31 प्लस 28 प्लस 31, तो 90 तो हो गया, 5 दिन और माइनस कर दिया। तो अगर मैं कहूँ दिसंबर का कौन सा दिन आ गया, 31 में से 5 माइनस कर दो, 31, 30, 29, 28, 27, 27 आ रहा वो भी सही है, 26 आ रहा वो भी सही। मतलब सर हम सीधा 31 माइनस 5 कर सकते हैं कि कर सकते हैं 26 भी। तो क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हैं, इस क्वेश्चन को पेन कॉपी से बनाने का मतलब बनता है। इस क्वेश्चन को आपको उठाना है, कॉपी पेन उठाना है, कैलकुलेटर उठाना और बनाना। ये क्वेश्चन अच्छा है। सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात है? खास बात तो बस ये, अगर आपको ये समझ में आ गया ना कि यार ये जो निकला है होल्डिंग पीरियड है, और एनुअलाइज निकालते हैं हम लोग तो एक्स नीचे लिखते कि यार ये है इतने दिन का तो 365 दिन का कितना, वो कितने दिन का ये निकालना पड़ेगा। बाकी इस क्वेश्चन में भी वैसे विशेष कुछ बात नहीं, ठीक है। तो मैं आपका तो चलेगा क्लास, मैं एक बार वाटर ब्रेक ले लेता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। चलो सर आगे चले। यस, तो मेरे ख्याल से ये हो चुका था क्वेश्चन, आगे चल रहे हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 21। ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से करना होगा, टाइम लगाएँगे इसमें क्योंकि इसी टाइप के, इस टाइप के आप भी समझ ही गए हो कि क्या क्वेश्चन है। इस टाइप के टोटल मिलाकर मैं दो क्वेश्चन करवाऊँगा, एक में मिसिंग वैल्यू होगा। ठीक है सर, एक बार पढ़ते तो हैं। देखा, Sanmoni mutual fund approved mutual fund sponsored open ended equity scheme, Chanakya mutual fund, there are three plans. एक है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान। क्या लगता है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट से? सर बीच में म्यूचुअल फंड जो यूनिट्स देगा, सॉरी जो डिविडेंड देगा, किसको डिविडेंड देगा? यूनिट्स होल्डर को। यूनिट्स होल्डर उस डिविडेंड अमाउंट को फिर से इन्वेस्ट कर देंगे, मतलब वापस यूनिट्स खरीद लेंगे।
बोनस प्लान क्या होता है सर? बोनस प्लान का मतलब होता है कि पैसे देने की अपेक्षा, डिविडेंड देने की अपेक्षा जो यूनिट होल्डर है वो वापस ही यूनिट खरीद रहा है ना यार, तो एक काम करते हैं इनको यूनिट्स ही बोनस के रूप में दे देते हैं। और तीसरा कुछ नहीं दिया जाएगा, आज पैसे लगाइए, बीच में कोई डिविडेंड नहीं दिया जाएगा, बीच में कोई बोनस नहीं दिया जाएगा, सीधा लास्ट में जो भी एनएवी होगा उसके हिसाब से पेमेंट हो जाएगा। क्या आप बता सकते हो कि सबसे ज़्यादा एनएवी, एनएवी क्योंकि बीच में कुछ नहीं मिल रहा, सबसे ज़्यादा एनएवी अगर ग्रो होगा तो ग्रोथ प्लान में ही होगा, ठीक है। आईपीओ कब की बात है? First April 99, first April 99। और कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है? वन लाख। और किन किन लोगों ने लगाया? बीसीए। हमारे लिए बीसीए काम का नहीं है, हमारे पास तीन प्लान है, plan A, plan B, plan C. ठीक है सर। पैसा किस दिन लगाया जा रहा है? पैसा लगाया जा रहा है एक अप्रैल नाइन नाइन, कब तक? Thirty first July two thousand nine. मतलब सर लगभग दस साल, यस लगभग दस साल, दस साल ये और कुछ चार महीने और, मतलब सर बारह इंटू दस एक सौ बीस प्लस चार, वन ट्वेंटी फोर मंथ्स ना यार, मंथ्स में करना होता। और तीनों का यहाँ देखो ध्यान से, फेस वैल्यू कितना दिया है? रुपीज हंड्रेड, और एनएवी दे रखा है तीनों का। प्लान ए मतलब ये कौन सा था? डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट प्लान। एनएवी अलग अलग टाइम पर दे रखा है, ऐसे प्लान बी का, ऐसे प्लान सी। थर्टी फर्स्ट जुलाई को तीनों इन्वेस्टर ने जो यूनिट्स है वो रिडीम्ड कर दिया, मतलब बेच दिया और पैसे वापस ले लिए। पैसे लगाए कितने थे? Annual rate of return to each of the investor निकालना क्या है? रेट ऑफ रिटर्न। जिस दिन पैसे लगाए थे लास्ट में देखो 31 जुलाई 2009 को कितना हो गया, पैसा लगाया था वन लाख, लास्ट में जितना भी यूनिट्स है सर, यूनिट्स बढ़ेगा क्या? यह है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान। ध्यान से समझना, क्या डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान में नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेगा? यस सर, क्योंकि जो डिविडेंड मिलेगा कितना परसेंट? ट्वेंटी परसेंट, उस पर वापस यूनिट खरीदा जाएगा। क्या बोनस प्लान में नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ जाएगा? यस, पर क्या ग्रोथ प्लान में नहीं बढ़ेगा, जितना यूनिट्स था उतना होगा। ठीक है सर, करेंगे, धीरे से करेंगे।
आगे और काम करें। Long term capital gain exempt from income tax, मतलब, मतलब sir long term capital gain एक साल से पहले, एक साल से भी ज्यादा के लिए यूनिट्स खरीदा होगा और उसको बेचा तो उस पर कोई कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगेगा। तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में दस परसेंट इनकम टैक्स लग जाएगा, ठीक है। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन मतलब, मतलब सर जो अभी खरीदा अभी बेच दिया, अभी का मतलब एक साल के अंदर अंदर खरीद कर बेचेगा तो उसको बोलेंगे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, उस पर टैक्स लगेगा ten percent. Security transaction tax है point two percent on seller purchase, ठीक है, तो एक सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स हो गया। सेल और रिडेम्पशन पर भर लग रहा है, सिर्फ रिडेम्पशन पे, परचेज करने पे नहीं लगेगा, ठीक है सर। एजुकेशन सेस को छोड़ देना। हमें निकालना क्या है सर, हमें निकालना है एनुअल रेट ऑफ रिटर्न। सबसे पहले बात किसकी करें, सबसे पहले डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान। एक रफली आइडिया दे रहा हूँ कैसे कर, टेबल कैसे बनाना है वो बता दूंगा। अभी आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया और आईपीओ की बात है तो कितने में इन्वेस्ट किया, दस रुपए का एक यूनिट है। अगर ये आईपीओ नहीं होता तो जो भी मार्केट प्राइस होता उस पर ही इन्वेस्ट करते, मतलब इन्वेस्ट करते, ठीक है। वो इस टाइप का एक क्वेश्चन है। तो सर एक लाख डिवाइडेड बाय दस, तो सर आपने खरीदा टेन थाउजेंड यूनिट्स। मैं बात कर रहा हूँ डिविडेंड इन्वेस्टमेंट, दस हजार यूनिट्स खरीद लिया था। कब खरीदा था आपने, एक अप्रैल नाइनटी नाइन। अब सर इस दिन डिविडेंड मिला ट्वेंटी परसेंट, तो डिविडेंड का अमाउंट, नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है टेन थाउजेंड और फेस वैल्यू कितना है टेन। डिविडेंड तो फेस वैल्यू पे मिलता है ना, एक लाख इंटू टेन इंटू ट्वेंटी परसेंट, तो सर डिविडेंड मिला हमको दो लाख रुपए। नहीं सर ये दस हज़ार यूनिट्स है, दस हज़ार इंटू दस, डिविडेंड मिला बीस हज़ार रुपये डिविडेंड, ठीक है, समझ गए हो ना सर। दस हज़ार इंटू दस इंटू ट्वेंटी परसेंट, बीस हज़ार रुपये यहाँ डिविडेंड मिला। और इस डिविडेंड जो मिला उसको क्या करोगे, री इन्वेस्टमेंट करोगे, किस पर, यहाँ जो एनएवी है उस पे, मतलब डिवाइडेड बाय थर्टी पॉइंट सेवन, तो क्या नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ जाएगा, यस। फिर अगली बार जो डिविडेंड मिलेगा ना वो दस हजार ये और जो यूनिट्स बढ़ा ये, इन दोनों को मिला देना, इंटू दस रुपए फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना, इंटू सेवेंटी परसेंट करोगे, जो भी आएगा divided by fifty eight point four two करो। देखिए क्या।
दिख रहा होगा आपको, मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ सर एक बार डिस्कस करें कि क्या हो रहा है। बेटे कुछ नहीं है, बड़ा सिंपल सा काम कर रहे हैं हम लोग। एक अप्रैल 99 को कितना यूनिट्स खरीदा आपने? टेन थाउजेंड। मैंने डेट लिखा, डिविडेंड लिखा, डिविडेंड का अमाउंट लिखा, डेट लिखा, ठीक है सर, डिविडेंड का रेट लिखा, डिविडेंड का अमाउंट, इसलिए क्योंकि इसी को री इन्वेस्ट करना है। अब इसको ये रुपीस में आएगा डिवाइडेड बाय एन ए वी, तो न्यू यूनिट से जाएगा और पुराने वाले में ऐड कर देंगे, सिंपल है। अगर पहले साल डिविडेंड कितना है ट्वेंटी परसेंट, मतलब ये कौन सी डेट में अट्ठाईस सात, कितना यूनिट है दस हज़ार इंटू दस इंटू ट्वेंटी परसेंट बीस हज़ार रुपये सर, और बीस हज़ार को री इन्वेस्ट कर रहे हैं थर्टी पॉइंट सेवन जीरो में, तो उस हिसाब से number of unit six fifty one point four seven. इसमें किसी बच्चे से गलती हो गई थी, उन्होंने यूनिट्स को राउंडेड ऑफ कर रखा था, तो प्लीज़ बस इस बात पे फोकस करना। तो क्या नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ गया? यस। अगली बार डिविडेंड सेवेंटी परसेंट मिलेगा, लेकिन याद रखना कि इस पे अब नए यूनिट्स भी मिला लेना, और फेस वैल्यू है दस रुपए और डिविडेंड है सत्तर परसेंट, तो ये आ गया डिवाइडेड बाई ये, तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया। इस तरह से काम होते जाएगा। सर इसमें अब कोई दिक्कत आएगी कि कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। ये काम कहाँ तक हुआ? चौबीस मार्च। आगे भी काम है, आगे नहीं। चौबीस मार्च कौन सी डेट है सर? चौबीस मार्च लास्ट डेट हो ये है। डिविडेंड कितना मिला? फोर्टी परसेंट। तो फोर्टी परसेंट के हिसाब से यहाँ हमने किया, टोटल हमारे पास इतना यूनिट्स आ गया। चौबीस मार्च कौन सा है? टू थाउजेंड नाइन। यहाँ तक ठीक। अब ये जो यूनिट्स आया four one four nine zero six, इसको बेच देंगे, यस। और कितने के हिसाब से बेचेंगे? क्योंकि सारा यूनिट्स आप थर्टी फर्स्ट जुलाई को बेच रहे हो, तो सर इसको हम बेच देंगे fifty three point seven five के हिसाब से। जो आया पैसा कितना आया, मैं कह रहा हूँ पैसा कितना लगाया था, एक लाख, पैसा कितना आया लास्ट में वो निकाल रहा हूँ। तो सर इसमें से एस टी टी माइनस करेंगे, करेंगे ना भाई, देखोगे ध्यान से, तो जो यूनिट्स है उसको बेचा, उसमें से दो परसेंट एस टी टी माइनस किया, तो नेट हमको इतना मिला। अब सवाल यह है कैपिटल गेन टैक्स लगेगा कि नहीं लगेगा? सर चेक करो, आपकी आखिरी डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई को बेच रहे हो दो हज़ार, ठीक एक साल के अंदर अंदर सर ये यूनिट्स खरीदी गई थी और ये यूनिट्स नहीं आएगी। एक पंद्रह मार्च 2008, तो पंद्रह मार्च 2009 को बात खत्म होगी, जबकि मतलब सर इसको बारह महीने से ज्यादा हो गया। तो ये सब लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, ये भी बेची जा रही है पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ये बेची जा रही है, ये कौन सा है? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कैसे निकालते, कितने में खरीदा था?
और कितना यूनिट्स, तो सबसे पहले नंबर ऑफ यूनिट्स तो ये है, इतना यूनिट्स कितने में खरीदा था, 48.10। बेच कितने में रहे हो सर, बेच रहा है 53.75 में। इन दोनों का बीच का difference into this into tax का रेट देख लेना 10%, आंसर आ जाएगा। बस इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है, जो बेच रहा है उसमें से एस टी टी माइनस कर रहा है, क्योंकि कैपिटल गेन में हमने पढ़ रखा है कि एस टी टी एक्सपेंसेस की तरह आप ट्रीट नहीं कर सकते, एक्सपेंसेस क्लेम नहीं कर सकते कैपिटल गेन निकालते समय। उसने लिख भी दिया अल्टरनेटिव आप ऐसा कर सकते हैं, मैं अल्टरनेटिव पे नहीं जा रहा हूँ, जैसा आईसीएआई ने सॉल्व करवाया है पहले वैसे ही कर लो, बात खत्म। बाकी नोट वोट जो लिखकर अल्टरनेटिव कर लेना, उसने कहा हम नहीं कर रहे हैं, हम वैसे ही कर रहे हैं जैसे इंस्टीट्यूट ने सॉल्व करवाया। अब देखो 53.72 में से उसने एस टी टी माइनस किया एज एक्सपेंसेस, माइनस इतने में खरीदा था इतना यूनिट और टैक्स का रेट है थर्टी पर, टेन परसेंट, तो ये आ गया शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। तो लास्ट में मुझे इतना मिलेगा। ओके सर, मतलब सर इतना मिलेगा, इतना लगाया था डिवाइडेड बाय इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया six ninety eight point nine seven percent. लेकिन ये कितने मंथ का है सर, 124 मंथ निकले थे, 120, ये निकला holding period return, holding period return 124 months का, जबकि मुझे तो निकालना है एनुअल, मुझे तो 12 मंथ का निकालना है। तो चलो काम करें क्या, ये और इन्होंने कर रखा होगा 12 मंथ का निकाल लिया, तो आंसर आ गया 67.64। अब बच्चों का ये कहना सर इफेक्टिव यील्ड मांगा तो इफेक्टिव यील्ड ऐसे नहीं निकालते, इफेक्टिव यील्ड किसी और तरीके से निकालते, आईआरआर मेथड से निकालते, वो कुछ नहीं सुनना चाहता, ऐसे निकालो नंबर मिलेगा। आईआरआर से भी निकाला इंस्टीट्यूट ने कई, पर ये वो अल्टरनेटिव में निकाला, उसने सारे क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करा, तो हम भी सिंपल वे में, हम ज्यादा इफेक्टिव के चक्कर में नहीं पड़े। ठीक है जी, ठीक है सर, बात समझ में आ। तो ये कौन सा था सर, ये था डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट। बोनस में क्या होता है सर, बोनस में ये एनएवी हमारे काम का नहीं है, बोनस में हमको क्योंकि री इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे तो एनएवी काम नहीं आएगी। हमें बस इतना है कि अभी कितना यूनिट्स हैं, 10,000, फिर 4 के बदले में 5, तो एक्स्ट्रा यूनिट कितनी आएगी, दस हजार इंटू फाइव बाई फोर, तो सर बारह हजार पाँच सौ यूनिट्स हो गई। तो टोटल अब कितनी होगी, 22,500, फिर 3 के बदले में 1 डिवाइडेड बाय 3, बाईस हज़ार पाँच सौ डिवाइडेड बाय थ्री, तो sir seven five double zero units हो गए। तो टोटल कितने, इस तरह से मुझे बस ये देखना है कि नंबर ऑफ यूनिट्स लास्ट में कितना मिलेगा। क्यों? क्योंकि यार मैं बेचूँगा ना 22.98 के हिसाब से। और sir short term capital gain देख लेंगे, अगर कुछ होगा तो काम करेंगे। वैसे तो सर होगा ना सर, क्योंकि इसी डेट में ये भी है और बोनस भी, तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन भी आएगा। यहाँ देखना पड़ेगा कितना यूनिट से बोनस के रूप में मिल रहा है। देखें तो भाई साहब 1 अप्रैल को कितना यूनिट था हमारा, 10,000, ठीक है सर। फिर 12,500 और यूनिट, फिर 7,500, फिर 7, और इस पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकलना है। तो सर पहले बेचे क्या टोटल यूनिट्स, यस कितना बेचेंगे 37,500, और कितने के हिसाब से 22.98, कहीं ना कहीं तो था 22.98 के हिसाब से बेच देंगे, एस टी टी माइनस कर देंगे तो ये आ गया। अब बात करते हैं शॉर्ट टर्म कैपिटल, कितने में 22.98 में बेचा, एस टी टी माइनस करते हैं, वैसे होना नहीं चाहिए माइनस की, माइनस बोनस यूनिट्स, तो उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो होना चाहिए, पर इंस्टीट्यूट बोलता नहीं, उसका कॉस्ट ऑफ बोनस यूनिट्स जब खरीदा, जब बोनस हमको मिला उस समय एनएवी कितना था, बोले 19.95, और आपको भी लेना है, आप अपना दिमाग मत चला लेना टैक्स का, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जीरो लेंगे, मत लेना। तो ये आ गया कितना यूनिट, 7,500, 10% के हिसाब से ये आ गया शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, और इसके हिसाब से आंसर निकाला तो कितना आ गया 73.34%। प्लीज क्वेश्चन बनाते समय कैलकुलेटर जरूर चलाओगे। और ग्रोथ प्लान में तो कुछ है नहीं है, 10,000 यूनिट्स ही थी, 82.07 के हिसाब से बेच दिया। 82.07 कहाँ से आया, 82.07 ये आया, ठीक ठीक है सर। और, और उस पर एस टी टी काट लिया, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की तो ज़रूरत ही नहीं है, तो सीधा एन एनुअल रिटर्न निकाल लिया 69.5। तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को कर लेना, एक बार बना के चला जाना कि हर एक अटेम्प्ट में ये वाला क्वेश्चन, हर एक अटेम्प्ट के बाद ये वाला क्वेश्चन जरूर देता। क्वेश्चन नंबर 23 पढ़े, लिखा ड्यूरिंग द ईयर 2017, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। An invest, an investor invested in a mutual fund, the capital तो capital gain and dividend for the year, capital gain है तीन रुपए पर यूनिट, ठीक है, और दोनों मिलाकर है तीन रुपए पर यूनिट, और उसको उसने री इन्वेस्ट भी किया, और कितने में किया, twenty three point seven five invest किया था, कितने में ये नहीं मालूम, बोले जो कैपिटल गेन और डिविडेंड मिल रहा वो मिल रहा तीन रुपए पर यूनिट, और उसको हमने इन्वेस्ट किया twenty three point seven five. Sir पहले से नंबर ऑफ यूनिट्स कितना था वो बताएगा ना। इन्वेस्टर हैड टोटल यूनिट्स छब्बीस हजार सात सौ पचास, वो पहले से कितना यूनिट्स था ये नहीं बताया, उसने बताया at the end of year था twenty six seven five zero units. मतलब सर पहले कितना यूनिट्स था ये हमको नहीं मालूम, पहले जितना यूनिट्स था उसको मल्टीप्लाई तीन रुपए से करना, क्योंकि एक यूनिट पे तीन रुपए डिविडेंड है, डिवाइडेड बाय करना thirty twenty three point seven five, तो आंसर आना चाहिए टू, मतलब पहले की यूनिट्स और डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट करके दोनों को मिलाकर आंसर आया है two six seven five zero. NAV had appreciated by eighteen point seven five percent, मतलब जो भी पहले का एनएवी था वो अठारह रुपए eighteen point seven five percent से बढ़ गया, और एंट्री लोड है point zero five at the time when he invested was made. NAV दिया है कि कहीं सर, ये दिया है, और ये एनएवी कब का है, एंड का है, और ये सर बढ़ के आया है eighteen point seven five percent. बहुत अच्छा ट्रिकी क्वेश्चन है, ठीक है। Investor lost his record and want to find out the amount of investment made. कितना आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो नहीं मालूम, और एंट्री लोड क्या होगा। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान से करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या कर, सबसे पहले एक बात तो हमको मालूम है कि ये जो है ये क्लोजिंग एनएवी है, है ना, और जो बढ़ के आया है 18.75% किससे, ओपनिंग से, तो निकल सकता है कि यस। तो सर इसलिए जुड़ा हुआ है 118.75%, तो सर ओपनिंग एनएवी आ गया ट्वेंटी रुपीज, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान से काम समझना बेटे, क्योंकि ये वाला काम आगे भी जरूरत पड़ेगी, ये जो करवा रहा हूं आगे भी जरूरत पड़ने वाली। यार ओपनिंग नंबर ऑफ यूनिट्स नहीं मालूम, तो उसको हमने क्या ले लिया, एक्स। ठीक है सर, यहां तक बात समझ। तो मैं कह रहा हूं सर पहले से नंबर ऑफ यूनिट्स था एक्स, एक यूनिट पर तीन रुपए डिविडेंड, तो ये टोटल डिविडेंड का अमाउंट आ जाएगा और उसको री इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं हम twenty three point seven five पे। तो सर ये पहले का यूनिट्स और ये डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट किया उससे नया यूनिट्स आया, ये दोनों मिलाकर आ गया है two six seven five zero. Equation में करवा रहा हूं, ऐसा नहीं है कि मैं छोड़ दूं और बोलूं ये आ जाएगा, नहीं। अब इक्वेशन सॉल्व कैसे कर रहा हूं पहले ये समझ लो। तो सॉल्व कैसे कर रहे जरा बताओगे? ये वाला जो x दिखाई दे रहा है ना, यस, उसको मैंने इधर माइनस किया। सुनो सुनना, क्योंकि अगले क्वेश्चन में ये इक्वेशन मैं सीधा ये लिखूंगा, इसलिए अभी से तैयार हो जाए। ठीक है सर, सीधा आपने माइनस एक्स कर दिया, तो बचा इधर थ्री एक्स प्लस ये और ये। अब सर ये जो twenty three point seven five है वो इससे भी मल्टीप्लाई होगा, उससे भी मल्टीप्लाई होगा। मैंने किया नहीं है, मैं सिर्फ लिखा है। क्यों? क्योंकि एक फॉर्मूला बनाने की कोशिश कर। तो सर two six seven five zero into twenty three point seven five और twenty three seven point seven five है। ठीक है सर, अब ये क्योंकि एक्स वाला पार्ट है इसको उठाकर इधर लिख दिया। ठीक है सर, तो अब ये वाला डिवाइड हो जाएगा, two six seven five zero ऊपर आएगा twenty three point seven five और नीचे आएगा twenty six point seven five. Final answer आ गया कि ओपनिंग एनएवी था, ओपनिंग यूनिट्स था two three seven five zero. Sir कहना क्या चाहते हो भाई? अगर मैं कहता हूँ छब्बीस हजार सात सौ पचास यूनिट्स है सर, मिलाकर है, डिविडेंड पर यूनिट मिलाकर है, मतलब ये इंक्लूडिंग डिविडेंड है। यस, तो सर हमको मालूम है कि two three seven five zero, two three seven five plus इसमें मैं डिविडेंड भी जोड़ देता हूँ तीन रुपए, तो ये इंक्लूडिंग डिविडेंड आ जाएगा कितना, twenty six point seven five. ये इंक्लूडिंग डिविडेंड, ये रटवाने की कोशिश कर रहा हूँ, जरूरी है। और मल्टीप्लाई कर रहा हूँ twenty three point seven five, तो ये जो यूनिट्स आएगी ये डिविडेंड के पहले किया जाएगी। सर कैसे कैसे किया? मैंने कहा two six seven five zero including dividend है, तो डिविडेंड भी एनएवी में ऐड कर दिया क्लोजिंग, और इंटू कर दिया एक्सक्लूडिंग डिविडेंड वाला, मतलब सिर्फ, अ, क्लोजिंग एनएवी, आंसर आ जाएगा two three seven five zero. ठीक, काम आएगा आगे। और फिर it means number of units before dividend investment का मैंने फॉर्मूला बताया, और फॉर्मूले को ध्यान से देखो तो बस मैं वही कहना चाहता हूँ, यहाँ हम क्लोजिंग डिविडेंड प्लस कर देंगे, यहाँ एक्सक्लूडिंग तो आंसर आ जाएगा two three seven five zero. ठीक, अगर मैं कहूँ न्यू यूनिट्स कितना, तो न्यू यूनिट्स कैसे निकलेगा, थ्री, हाँ सर प्रोपोर्शन से निकल जाएगा, वो तो आसान है।
ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई। अब मुझे बताना, ठीक है सर, मतलब सर हमने कितना यूनिट्स खरीदा होगा इस क्वेश्चन के हिसाब से? हमने खरीदा होगा two three seven five zero unit. कितने में खरीदा होगा सर? एनएवी बीस रुपए में नहीं, वो बोल रहा है इन्वेस्टमेंट कितना हुआ, इन्वेस्टमेंट बीस रुपए तो वो लगा, प्लस एंट्री लोड भी तो लगा, तो टोटल आपका एक एक यूनिट पे बीस रुपए पांच पैसे खर्च हो रहा। तो उस हिसाब से सर टोटल कितना खर्च हो रहा है? टोटल इतना खर्च हो रहा है, इसी को बोल रहा हूं मैं अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट। ठीक है, और इसके अलावा हमसे क्या बोल रहा है? एंट्री लोड मांग रहा है, लोन नहीं लोड है ये, टोटल एंट्री लोड। तो लोड कितना बोले एक यूनिट पे पांच पैसा, तो तेईस हजार सात सौ पचास यूनिट पे इतना पैसा। इस क्वेश्चन को करवाने का पर्पस बस एक ही है, ये वाला इक्वेशन काम आएगा। ठीक है सर, आगे चले, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। बड़े सेम है, बस थोड़ा सा हिंट देना। लिखा है मैसर्स कॉर्पस एएमसी एक चार पंद्रह has floated two scheme, that is dividend plan and bonus plan. दो स्कीम में पैसा लगा रहे, एक डिविडेंड और बोनस, डिविडेंड और bonus. Has invested in both the scheme the following details, और दोनों में इन्वेस्ट किया है, सिर्फ हमको ये नहीं मालूम कि इश्यू प्राइस कितना है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर एज्यूम, अ, दस रुपए कर लो, ऐसे थोड़ी नहीं यार, मार्केट प्राइस पे कभी भी इन्वेस्टमेंट होता तो मार्केट प्राइस पे। तो सर पिछले क्वेश्चन में बेटे उसमें दस रुपए लिखा था, आईपीओ था उस समय, आईपीओ। बोले हम जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एक अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को कितने में, बोले ये क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, उसके बाद डिविडेंड के विषय में बताया गया है, बोनस के विषय में, और यहाँ एनएवी बता दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ बताएं कि जब हमने इन्वेस्टमेंट किया था तो हमने किया था नौ लाख बीस हजार, मतलब सर एक अप्रैल को डिविडेंड की बात करूं तो यहाँ इन्वेस्टमेंट किया था नौ लाख बीस, ठीक है सर। अब एवरेज प्रॉफिट कितना, ये मिस इस, इसको ठीक से लिख लेना, two seven seven four eight point. Sir average profit किसकी बात हो रही है? बोनस प्लान की बात। सर एवरेज प्रॉफिट मतलब, एवरेज प्रॉफिट मतलब हर साल कितना कमाया सर, कितने साल तक सर? टोटल पांच साल तक। अब ध्यान से समझना मैंने मैं कैसे काम करूंगा। तो sir two double seven four eight point six zero into पाँच, तो सर हमने अगर इंटू पाँच कर दे तो हमने कमाया पूरे पाँच साल में one three eight seven four three.
हाँ बोलो। हाँ, अब थोड़ा सा दिमाग चलाओ सर। नाइन लाख ट्वेंटी थाउजेंड लगाया था, पूरे पाँच साल मिलाकर हमने इतना कमाया, इसका मतलब पाँच साल बाद वैल्यू तो ज़्यादा रही होगी, और कितनी रही होगी, प्लस नाइन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो सर यहाँ वैल्यू रही होगी one zero five eight seven four three. हाँ बोलो ना यार। लगाया था नौ लाख बीस हजार, हर साल का इतना प्रॉफिट हो रहा है two seven seven four eight point six, हर साल का प्रॉफिट मतलब पूरे पाँच साल में पाँच साल का जोड़ लिया, और मैंने कहा ये लगाया था ये प्रॉफिट कमाया, तो लास्ट में तो ये वैल्यू रहा होगा। अगर मैं कह रहा हूँ लास्ट में है वैल्यू ये और उसको डिवाइडेड करूंगा 49 से, तो क्या यहाँ के नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा? यस। और एक बार यहाँ का निकल गया तो बैक कैलकुलेशन से नंबर ऑफ यूनिट्स यहाँ का निकल जाएगा। फिर सोचेंगे क्या करना है। पहला काम सर, ये बात किसकी कर रहे हैं? बात कर रहा हूं मैं डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट। तो नंबर ऑफ यूनिट्स कितना लगाया था सर? Nine lakh twenty thousand. Total profit इतना पाँच साल का मिला लिया, तो ये आ गया 49 के हिसाब से, तो यूनिट्स आ गया two one six zero seven. ठीक है सर, तो यहाँ नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया टू वन, इधर लिख दूं क्या, two one six zero seven. अब सुनना ध्यान से सर, एक यूनिट का फेस वैल्यू क्या है? फेस वैल्यू कहीं दिया तो नहीं है, तो सर दस रुपये एज्यूम करके फेस वैल्यू इश्यू प्राइस नहीं दस रुपये सर, दस रुपये फेस वैल्यू एक यूनिट, और डिविडेंड कितना पंद्रह परसेंट, तो मतलब वन पॉइंट फाइव पर यूनिट, और यहाँ प्राइस कितना फोर्टी फाइव। तो मैंने एक फॉर्मूला दिया, फॉर्मूला क्या दिया था कि sir two one six zero seven, मुझे इससे डिविडेंड से पहले की यूनिट्स निकालना है, तो two one six zero seven yes sir into ऊपर आ जाएगा फोर्टी फाइव और नीचे आ जाएगा फोर्टी, फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, याद है? हाँ सर। ऐसे फिर क्या कर देंगे, इनटू ऊपर क्या जाएगा यहाँ सर फिफ्टी और नीचे क्या आएगा फिफ्टी वन, और सर यहाँ, यहाँ सर, अ, वन पॉइंट टू है तो फोर्टी नाइन पॉइंट टू नहीं, यहाँ कितना जाएगा 48 और नीचे जाएगा 49.2। तो सीधा सीधा यहाँ की यूनिट आ जाएगी। मैंने फॉर्मूला बताया हूँ, हालांकि इसको टेबल में बांधना पड़ेगा। तो 21607 into forty five divided by forty six point five into fifty divided by fifty one into forty eight divided by forty nine point two zero, सीधा आंसर आ गया 20,000 यूनिट। ये फॉर्मूला प्लीज मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, यहाँ इंक्लूडिंग डिविडेंड पर यूनिट लिखना और यहाँ एक्सक्लूडिंग, ये फॉर्मूला समझाया हूँ। बस 2 मिनट का काम था। देखो ध्यान से, ये टेबल में मैंने बनाया, चाहो तो आप एक्स लेकर भी कर सकते हो। ठीक है सर, ये 21607 निकल गया ना, यस, इसके बाद कुछ नहीं। ये लिखा, यस, डिविडेंड पर यूनिट निकला और उस दिन एनएवी लिखना और ये 1.5 ऐसा करके एडिशनल यूनिट्स आ जाएगा। ये भी मैंने करवाया हूं आपको। ऊपर क्या लिखा, सिर्फ डिविडेंड, मतलब ये डिविडेंड वाली यूनिट्स निकलेगी। ठीक है, फिर 20,910, इसके हिसाब से 410 यूनिट आया तो ये आ गया। ठीक है सर, बीस पाँच सौ इसके हिसाब मेरे ख्याल से फॉर्मूला मैं समझा चुका हूँ। ठीक है सर, तो बताओ 9 लाख रुपया लगाया था और 20,000 यूनिट्स ही खरीदा, तो बताओ उस समय आपका एनएवी कितना था, इश्यू प्राइस कितना था, 45। ठीक, तो बेहतरीन क्वेश्चन, यस मैं जानता हूँ बेहतरीन है। चले आगे, बोनस, सर बोनस भी सोचते हैं ना यार, यस करे। सर डिविडेंड यील्ड दिया है 6.4%, मतलब इससे एवरेज प्रॉफिट निकल जाएगा 10 लाख पे कितना सर, 10 लाख का 6.4% मतलब सर 64,000, तो 64,000 इंटू 5, तो सर ये 5 लाख आ गया। तो टोटल वैल्यू यहाँ कितने का आ गया, 15 लाख, और बोनस का 44 डिवाइडेड बाय बढ़ हो गए क्या, 10 lakh into six point four percent into five, अच्छा प्लस 10 लाख, सॉरी कैलकुलेशन मिस्टेक। तो सर यहाँ टोटल आ रहा है, टोटल इन्वेस्टमेंट आ रहा है थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। कैसे आया मैं आपको समझा चुका हूँ। Sixty four thousand into five किया तो 3,20,000 आ गया हमारा एवरेज प्रॉफिट, इंटू एवरेज नहीं टोटल प्रॉफिट, इंटू 10 लाख किया तो 13,20,000 आ गया प्लस करके, और तेरह लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय फोर्टी फोर किया तो यहाँ का यूनिट्स आ गया 30,000। बैक कैलकुलेशन, 30,000 में क्या बोनस इंक्लूड है? यस, तो इसको मैं 6 ले सकता हूँ क्या? यस, तो 30,000 इंटू फाइव बाई सिक्स, पच्चीस हज़ार आ गए इससे पहले का इंटू Sir four by five, four by five, तो आंसर आ गया ट्वेंटी थाउजेंड। ये भी ट्वेंटी थाउजेंड, बिल्कुल सिंपल है, ये तो कैलकुलेटर में होना चाहिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ठीक है सर, ये तो समझ में आता है, ये मेरे ख्याल से समझ में आता कि यार इसमें बोनस जुड़ा हुआ है, तो ये टोटल है आफ्टर बोनस और ये है बोनस, तो पाँच हज़ार, तो ये पच्चीस हज़ार आ गया और ये बीस हज़ार यूनिट्स आ गए। ठीक है, आंसर इश्यू प्राइस कितना आया क्या, इश्यू प्राइस आ गया सर पचास रुपये। तो प्लीज़, हालांकि ये क्वेश्चन आ चुका है, पिछले अटेम्प्ट में इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ था। ठीक है जी, अब मैं आगे चल रहा हूँ। वाह, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन इंस्टीट्यूट का फेवरेट क्वेश्चन में से एक है, वो कहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आ जाइए, एक बार रीड कीजिए। क्वेश्चन देखा देखा लग रहा होगा आप। चलो देखें, लिखा है मिस्टर एक्स, दोगे समझाना पड़ेगा। लिखा मिस्टर एक्स ने एक जुलाई दो हज़ार सात को इनिशियल ऑफर के समय म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया। कब किया? एक जुलाई दो हज़ार सात को। कितना यूनिट्स? बोले दस हज़ार। और फेस वैल्यू कितना था सर? फेस वैल्यू था दस रुपये। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार आठ, बात कर रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार आठ, सर कितने महीने बाद? तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, नौ महीने बाद।
Dividend paid by the mutual fund, और mutual Fund ने 10% डिविडेंड दिया, डिविडेंड 10%, ठीक। And mister X found that his annualise yield, और यहाँ से यहाँ तक का यील्ड पर एनम दिया है 153.33 परसेंटेज। एनुअलाइज यील्ड दिया है तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न तो निकाल ही सकता है, यस सर, क्योंकि ये तो 12 महीने का, हमें तो 9 महीने का चाहिए, निकल जाएगा सर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2009, ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर नहीं, ये थर्टी फर्स्ट मार्च है, थर्टी फर्स्ट मार्च उसको ठीक कर लेना। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2009, यहाँ की बात हो रही है, thirty first March 2009, 20% dividend मिल रहा है, dividend 20%। On thirty first March 2010, अब लास्ट में, और थर्टी फर्स्ट मिस्टर एक्स ने रिडीम्ड कर दिया सारे यूनिट्स, और कितना यूनिट्स हो गया था, बोले यूनिट्स हो गया था हमारे पास ग्यारह हजार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन यूनिट्स हो गया था, और वो सब की सब रिडीम्ड कर दिया, और उस समय एनुअलाइज यील्ड था 73.52। वो एनएवी पूछ रहा है, यहाँ का एनएवी बताइए, यहाँ का एनएवी बताइए, यहाँ का एनएवी बताइए। ऐसा हो ही नहीं सकता कि अगर आप रिवीजन कर रहे हैं, आप पहली बार पढ़ रहे तो अलग बात है, और अगर आप रिवीजन कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपका कई बार किया हुआ है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, यहाँ का एनएवी निकालने की कोशिश। सबसे पहले ये कौन सा यील्ड दिया है सर, एनुअलाइज, इसका होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकल सकते हैं, 12 महीने का है तो 9 महीने का कितना, तो वही मैंने निकाला है और वो कितना आ गया 150%, ठीक ठीक है सर। अब ध्यान से समझ, मैंने कहा थर्टी फर्स्ट मार्च 2008 को क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूं मैं, एनएवी निकालने की कोशिश कर रहा हूं। और सर मुझे ये मालूम है कि यार ये जो एनुअलाइज यील्ड है ये 115% आया कैसे होगा, इसका मतलब है कि जो हमने लगाया था और हमने कमाया है 115% 1 लाख का, ये दोनों मिलाकर क्लोजिंग वैल्यू आया 2,15,000, तभी तो अंतर आता 2,15,000 आया, लगाया था 1 लाख तो तभी तो 1,15,000 आएगा, मतलब यील्ड है 115%। यहाँ तक ठीक है। मतलब सर लास्ट में जो आना चाहिए वो 2,15,000 आना चाहिए। बोलो डिविडेंड कितना मिला सर, हमारे पास 10,000 यूनिट्स था, यस शुरू में 10,000 यूनिट था और फेस वैल्यू है 10 और 10% तो जो डिविडेंड मिला वो 10,000 मिला। ठीक है, देखो मैं कैसे कर, अब ध्यान से करना।
क्या मुझको यहाँ का एनएवी मालूम है क्या? नहीं। इसको मैंने क्या लिया? एक्स। अब ठीक से सुनना मेरी बात। सर दस हज़ार यूनिट्स हमारे पास पहले से था और दस हज़ार रुपये डिविडेंड के रूप में मिले, उसको हमने एनएवी पर री इन्वेस्ट किया, क्लोजिंग एनएवी पर। और सर इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को याद है? हाँ सर, ये है एडिशनल यूनिट्स और ये है ओल्ड यूनिट्स। जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे क्लोजिंग प्राइस से तो दो लाख पंद्रह हजार होना चाहिए। ऐसे ही करते थे हम डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट में, लास्ट का वैल्यू माइनस बिगिनिंग वैल्यू, तो लास्ट का वैल्यू जो नया यूनिट था उसको ऐड करके एनएवी से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो लाख पंद्रह हजार आ जाएगा। पता नहीं यार, बाकी और भी बहुत सारे तरीके उससे कर सकते हो। तो उस हिसाब से हमारा एनएवी आ गया बीस रुपये पचास, और बीस रुपया पचास पैसे एनएवी आया। कहाँ का एनएवी आया वो मैं बता दूंगा। उससे अगर हम दस हजार लेकर तो नया यूनिट्स हमने खरीदा होगा four eighty seven point eight zero. तब मैं ये समझ रहा हूँ कि यहाँ का एनएवी आ गया बीस रुपये पचास पैसे और यहाँ था दस हज़ार यूनिट्स और ख़रीद लिया four eighty seven point eight zero unit, तो टोटल मिलाकर यहाँ हो गया one zero four eight seven point eight zero units. ठीक, अब वो हमसे यहाँ का एनएवी मांग रहा है। थोड़ा दिमाग चलाओ, क्या यहाँ डिविडेंड मिला होगा? यस। कितना डिविडेंड है sir? One zero four eight seven point eight zero into ten into twenty percent. Sir dividend मिला होगा टू ज़ीरो नाइन सेवन, जो भी होगा वो डिविडेंड मिला होगा। अब यार यहाँ यूनिट्स कितने में खरीदा होगा? यहाँ नया यूनिट्स तो आया होगा। हाँ सर, और किस पे? यहाँ का जो एनएवी है उसी पे तो ये जो पैसा मिला होगा उसको रीइन्वेस्ट किया होगा। यस सर, यहाँ का एनएवी कितना है थोड़ा सोचो। यहाँ यूनिट्स कितना था? One zero four eight seven. यहाँ यूनिट्स कितना हो गया सर? One one two nine six. मतलब सर यहाँ कुछ ना कुछ तो यूनिट्स खरीदा है। हाँ भाई हाँ, न्यू यूनिट्स यहाँ खरीदे तभी तो यूनिट्स बढ़ गया ना। कितना वो निकाल लूंगा इन दोनों के बीच का डिफरेंस, और जितना you new units खरीदा है इसको उससे डिवाइड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। देखते हैं। तो प्लीज अगर आपको होगी कि सर डिटेल में समझाओ तो बड़ा मुश्किल है, डिटेल में मैं नहीं समझा पाऊंगा, पर रिवीजन कर रहे हो तो आपको आइडिया होते जा रहा कि हाँ यार ऐसे किया था, मैं ऐसे ही करवा सकता हूँ कि हाँ ऐसा किया था। Sir ten thousand units yes पहले से था, और टोटल मिलाकर आ गया one zero four eight seven point eight zero.
Dividend amount into face value into twenty percent, ये डिविडेंड अमाउंट है two zero nine seven point five point six. अब यार number of units after dividend है ग्यारह हजार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन, ये गिवन है, और पहले था one zero four eight seven point eight zero, तो न्यू यूनिट्स निकल गए हमारा आठ सौ आठ पॉइंट थ्री वन। और डिविडेंड का अमाउंट मालूम है हमको, ये मालूम है, तो क्या एनएवी निकल जाएगा? यस, 25.95। मेरे ख्याल से समझ में आ गया है, नहीं आएगा तो क्वेश्चन पूछोगे, दैट्स इट। अब लास्ट का तो सिंपल है, लास्ट का सर उसने हमको एनुअलाइज यील्ड दिया हुआ है 73.52, यस, लेकिन हमें तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न से मतलब है, मतलब जब से हमने किया था ये, तब से यहाँ तक का रिटर्न कितना है, मतलब सर 9 महीने प्लस 12 महीने प्लस 12 महीने, यस 12 और 12 24 और 9 33 मंथ का, तो सर वो आ गया 202.1। अब ये निकालते कैसे ये आपको मालूम है सर, 1 लाख लगाया था और 202.18 बढ़ के ये आंसर आ गया होगा, ये क्लोजिंग वैल्यू निकल गया। 1 लाख लगाया और यील्ड कितना है होल्डिंग पे 202.18% की कमाई है, तो फाइनल आंसर निकल जाएगा लास्ट का। यस सर, कितना रुपए है वैल्यू और ग्यारह हजार दो सौ छियानवे यूनिट्स है, 26.75 एनएवी आ गया, कब का आ गया लास्ट का। मैं आपसे बस इतना कह रहा हूं कि मैं सिर्फ और सिर्फ आपको याद दिला सकता हूं, इस क्वेश्चन को पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सकता, टाइम लग जाएगा, बहुत टाइम लगेगा। चलो अब इसके आगे से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग और बात करते हैं हम लोग इंडिफरेंस रिटर्न का। आ, बड़े क्वेश्चन तो बनते नहीं हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चन आते नहीं हैं, ठीक है। चाहो तो हम लोग छोड़ सकते हैं, पर ठीक है पढ़ लेते भाई, है तो हमारी स्टडी मैट में। इसमें होता क्या है सुनोगे ध्यान से, इसमें ध्यान से समझना। मान लो सर कोई एक पर्सन है राम, राम चाहो तो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकता है और डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पर कहाँ कर रहा है, इक्विटी में, और कितने परसेंट की कमाई हो रही है। अगर वो भाई साहब अपने दिमाग से काम करे तो सौ रुपए लगाकर 18% की कमाई होगी, 18% इक्विटी से रिटर्न आने वाला है। इट मीन्स कितना आने वाला है, अठारह रुपए रिटर्न का मिलेगा सौ रुपए लगाकर, अगर खुद से इन्वेस्ट करे तो।
दूसरा है कि क्यों ना वो म्यूचुअल फंड को पैसे दे और म्यूचुअल फंड इक्विटी में इन्वेस्ट करे। मान लो वो ऐसे इक्विटी में रिटर्न इन्वेस्ट करा, कौन म्यूचुअल फंड जिसमें रिटर्न है अठारह परसेंट। तो अब सोचना है कि राम को कितना पैसा मिलेगा, आराम से सोचते यार सौ रुपये ये हम म्यूचुअल फंड को देंगे, यस। म्यूचुअल फंड क्या होगा, कुछ इनिशियल एक्सपेंसेस है, इनिशियल मतलब एक ही बार खर्चा होता है, दो परसेंट। सर कौन से खर्चे हो सकते हैं म्यूचुअल फंड के? बहुत सारे खर्चे होते हैं म्यूचुअल फंड के, वो खर्चे काट लिया जाएगा, जैसे फंड मैनेजर को सैलरी वगैरह, ये बहुत कुछ है, तो दो परसेंट उसमें से कट जाएगा क्योंकि वो खर्चे है। तो सर आप तो हंड्रेड दे रहे हो, उसमें से टू कट गया, तो बोलो बच्चा कितना, नाइन्टी एट। ठीक है सर, अब नाइन्टी एट का क्या, वो नाइन्टी एट लगाएगा, कहाँ लगाएगा, मान लो वहीं लगा रहा है जहाँ अठारह परसेंट की कमाई हो रही है, ठीक है, तो अठारह परसेंट कमाएँगे, यस। लेकिन ऑपरेशनल एक्सपेंसेस भी होते हैं म्यूचुअल फंड शेयर से रिलेटेड या किसी, तो उसका मान लो हर साल एक परसेंट, जब भी आप मान लो आप अठारह परसेंट पर एनम कमाएँगे तो उसका एक परसेंट कट जाएगा, तो अल्टीमेटली सर हमको सेवनटीन परसेंट ही मिलेगा, यस। और पैसा कितना लगा आपका 98, 98 पर 17 परसेंट लगा, तो आपकी कमाई हो रही है 16.66 परसेंट, ठीक है, क्योंकि आपके जेब से कितना गया सर, हमारी जेब से तो 100 गया, और इस 100 पे आपको कितना मिल रहा है 16.6। अगर किसी से भी मैं पूछता कि बोलो कहाँ पैसा लगाओगे, डायरेक्ट लगाओगे कि म्यूचुअल फंड में, आप कहोगे सर डायरेक्ट लगाएँगे, क्योंकि इक्विटी में लगाने से कितने की कमाई हो रही है, अठारह रुपए तो मिल रहा। हाँ, अगर म्यूचुअल फंड भी कुछ ऐसा करे कि अठारह एटीन रुपीज मिल जाए तो हम सोच सकते हैं। सवाल ये है कि म्यूचुअल फंड ऐसा क्या किया जाए, ऐसा क्या किया जाए कि हमें सौ रुपए देने पे अठारह रुपए की कमाई हो जाए। हो सकता है क्या? यस। आखिर म्यूचुअल फंड ऐसी किस जगह इन्वेस्टमेंट करे, मुझे ये निकालना है। ऐसा कौन से इक्विटी में इन्वेस्ट करे म्यूचुअल फंड, कितना रिटर्न कमा कर दे कि सब काट कुट के हमको अठारह रुपए मिले। That's it. Formula है, फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ, सिंपल सी बात कर रहा हूँ। सर इसके लिए मुझे यहाँ कितना चाहिए, मुझे चाहिए सर यहाँ भी हमको भी एटीन परसेंट चाहिए, यस। तो उस हिसाब से यहाँ सर अठारह रुपये आना चाहिए, एटीन रुपीज़, सर एटीन रुपीज़ आना चाहिए। तो सर यहाँ लिख दूँ मैं एटीन रुपीज़, बैक कैलकुलेशन कर रहा हूँ, यस। अगर मैं यहाँ एटीन रुपीज़ लिखता हूँ और नाइन्टी एट पे परसेंटेज निकल जाएगा कि यस सर।
एटीन रुपीज़ कमाना है नाइन्टी एट पर, तो सर 18.36% कमाना, 18.36 प्लस 1% ये भी तो कमाना पड़ेगा, तो टोटल मिलाकर सर हमको 19.36% कमाना पड़ेगा। म्यूचुअल फंड को ऐसी जगह पैसा लगाए कि 19.36% कमा ले तो बात हो जाएगी। एग्जाम में वही आने वाला है, एग्जाम में बताएगा कि यार इक्विटी में पैसे लगाने से हम 18% कमा रहे हैं, अगर यहाँ लगाए म्यूचुअल फंड में तो कितना कमाए कि हमारी कमाई, अ, सेम हो जाए, इक्वल हो जाए। सर ये निकला कैसे? अगर ठीक से देखोगे 19.36, 19.37 ले लो, कोई दिक्कत नहीं। अब ठीक से देखना, मैंने सर मैंने 18, सुनोगे बेटे फॉर्मूला है, मैं फॉर्मूले पे पढ़ना नहीं चाहता। 18 डिवाइडेड बाय 98 किया, यस सर, इसका मतलब आपने लिखा 18 जितना आपको चाहिए डिवाइडेड बाय 1 माइनस 0.02 कर दिया, तो सर ये अल्टीमेटली 98 ही तो हो गया, या 100 माइनस 2 कर लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है सर, ऐसा किया, उसके बाद जो भी आया, जो भी आया उसमें 1 जोड़ दिया, 1 जोड़ दिया, तो आंसर किसका आएगा सर? म्यूचुअल फंड का रिटर्न आएगा, जिसको आप आर वन या are to बोल सकते हैं। It means formula, formula देखो, फॉर्मूला क्या, मुझे क्या निकालना है, are to, are to मतलब म्यूचुअल फंड का रिटर्न, और इक्विटी का रिटर्न मुझको दिया है, तो मैंने 18 1 माइनस पॉइंट जीरो टू किया तो 98 ही हो गया अल्टीमेटली, और प्लस 1 कर दिया, तो फाइनल आंसर आ गया 19.37। बिल्कुल सिंपल। ठीक है, क्या समझाना चाह रहा था, बात समझ में आ गई ना। अगर म्यूचुअल फंड ऐसी जगह पैसा लगाए जहां 19.37% है रिटर्न, तो सब काट कुट के 18% की कमाई हो जाए। सर ये सीख क्यों रहे हैं? ये हम इसलिए सीखते हैं ताकि हम ये डिसाइड करें कि यार इससे ज़्यादा अगर कमा कर देता है म्यूचुअल फंड, कम से कम इत-, इससे ज़्यादा ही कमाना चाहिए, तभी तो फायदा है, तभी तो इन्वेस्टर लगाएगा पैसा। कॉन्सेप्ट पे नहीं जाते, ये क्वेश्चन कर लोगे, क्वेश्चन नंबर 28 कोई समस्या नहीं होगा, फॉर्मूला लगाना है आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 अच्छा क्वेश्चन है और मुझे कवर करवाना। क्वेश्चन नंबर 29 पढ़ी क्या? यस, लिखा मिस्टर एलेक्स, ठीक है क्वेश्चन बड़ा कर लूंगी तो। मिस्टर एलेक्स एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है भैया, सीए है, कैन अर्न रिटर्न, और कितना कमा सकते हैं? बोले रिटर्न कमा सकते हैं हम लोग 15%। अगर हम डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करें तो हम 15% की कमाई कर सकते हैं, अगर हम इक्विटी में खुद से इन्वेस्ट करें तो।
मतलब सर ये इस हिसाब से आर वन है, यस आर वन बोल सकते हैं। खुद से इन्वेस्ट करे तो 15% की कमाई हो सकती है। Is considering a recently announced equity based mutual fund scheme, और वो म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। उसमें इनिशियल एक्सपेंसेस कितना है सर? 6%, और रिकरिंग एक्सपेंसेस एनुअल है वो कितना परसेंट है? 2%। तो बताइए उसको म्यूचुअल फंड कितना रिटर्न कमा कर दे ताकि इक्वल हो जाए। मैंने क्या बताया था सर? आपने बताया था 15, 1 माइनस प्रोसेसिंग, इनिशियल एक्सपेंसेस कितना है सर? पॉइंट मतलब पॉइंट जीरो सिक्स और प्लस यहाँ कितना लिखना है सर? यहाँ रिकरिंग एक्सपेंसेस 2, यहाँ पॉइंट जीरो टू मत लिखना। तो सर 15 divided by point zero point nine four plus two, answer आ गया 17.96%। मेरे ख्याल से इसमें दिक्कत नहीं आएगा, 17.9। ठीक है सर, सर फॉर्मूला रट्टा मार लेंगे। हाँ मार लेना, अभी ऑप्शन भी नहीं है आपके पास कि मैं बहुत अच्छे से समझा सकूँ एग्जाम्पल दे। पॉइंट नंबर 2 अच्छा पॉइंट है, लेकिन इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि क्या है। पढ़ते एक बार। देखा मिस्टर एलेक्स का annual, current annual professional income है 40 लैक्स। अच्छा 40 लाख रुपए कमा, प्रोफेशनल इनकम है भाई साहब, सीए भी तो है, भूल गए क्या? हाँ सर सीए भी तो है, तो 40 लाख रुपए कमा रहा है। His portfolio value is 50 lakhs, और उस उनका जो पोर्टफोलियो है ना उसका वैल्यू है अभी 50 लाख, जो आप खुद से लगाते हैं ना इक्विटी में भाई साहब सीए। तो हालाँकि वो अपने काम पर कम ध्यान दे रहे हैं और 10% टाइम इस पोर्टफोलियो को मैनेज करने में लगाते हैं। 10% टाइम, अपने टाइम का 10% टाइम, ठीक है। इफ अगर ये टाइम वो अपने प्रोफेशन पर लगाए तो उनकी प्रोफेशनल इनकम सेम प्रपोर्शन से बढ़ जाएगी। मतलब जो 10% टाइम भी उसमें लगा दे तो प्रोफेशनल इनकम 50 लाख नहीं, 50 लाख नहीं, 40 लाख से 10% बढ़ जाएगी, 44 लैक्स। टाइम पास मत करना कि डिवाइडेड बाय 90% एक्स्ट्रा दिमाग मत चलाना। बहुत सारा डिस्कशन हो चुका है सर, इंस्टीट्यूट गलत किया है ये, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। सीधा यार, सीधा सिंपल वे में सर 40 लाख कमा रहा है, 10% बढ़ जाएगा, ठीक है। He is thinking to invest his entire portfolio, और बोले जी पोर्टफोलियो को कौन मैनेज करेगा भाई, जो 50 लाख बोले एक काम करो मल्टी कैप फंड में डाल दो और उससे आप 13% की कमाई करोगे। म्यूचुअल फंड वाला 13% कमा कर दे रहा है, और हम खुद काम करते थे इक्विटी में तो हम कितना कमा रहे थे, हम 15 कमा रहे थे। उसी पोर्टफोलियो में म्यूचुअल फंड वाला 13 कमा कर दे रहा है। लेकिन सर आप टाइम कहाँ लगा रहे हो, अब तो टाइम में आप अपने काम पर लगा रहे हो। देखते हैं कि कौन सा ज्यादा अच्छा है।
प्रेजेंट सिचुएशन जब वो खुद देखते हैं तब की बात करते जब खुद मैनेज करते हैं तो प्रोफेशनल इनकम 40 लाख होती है, ठीक है सर, और पोर्टफोलियो से 15% की कमाई होती है, तो उस हिसाब से 47.50 खुद मैनेज करते हैं तो। लेकिन अगर हम म्यूचुअल फंड के थ्रू करें तो, तो बोले जो प्रोफेशनल इनकम है वो बढ़ जाएगा, 44 लाख हो जाएगा, ठीक है सर। और इसके अलावा income from mutual fund 13% कमाकर वो दे देगा, तो टोटल 50.50। उस हिसाब से भाई एक काम करो, अपने काम पर ध्यान दीजिए, अपने काम पर ध्यान दीजिए और ये जो इनकम है ये बढ़ाइए, 2% का मिलेगा तो चलेगा, बस यही बात पूछा था, ये बात हमने, ठीक है जी। चले आगे, अच्छा क्वेश्चन था ये वाला। अब बात करते हैं थर्ड हेज फंड। सर वैसे तो 2 घंटे में हो जाना चाहिए, नहीं हो रहा भाई, मैं सारे ही क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, तो अब कुछ कर थोड़ी नहीं सकते हैं कि यार 2 घंटे में फिक्स है कि 2 घंटे में हो जाना चाहिए, नहीं हुआ तो। सर बात करते हैं किसकी, हेज फंड की। एकमात्र क्वेश्चन है हेज फंड का। सर एग्जाम में हेज फंड और म्यूचुअल फंड में डिफरेंस आ सकता है, पर मैं थियरी वाली बात नहीं करूंगा यहाँ। क्या होता है हेज फंड? हेज फंड यह है कि यार मान लो मैं हूँ सीए, मान लो सीए हूँ, और मेरे पास मेरे पास लोग आते कि प्लीज़ आप आप हमें एडवाइस कीजिए या एक काम कीजिए आप हमारा फंड मैनेज कीजिए। सर म्यूचुअल फंड में भी वही होता है, यस, पर म्यूचुअल फंड में पब्लिक इन्वॉल्व होती है बहुत ज़्यादा, कोई भी पैसा लगा सकता है, कम भी पैसा लगा सकता है, ज़्यादा भी पैसा लगा सकता है। तो जो म्यूचुअल फंड है ना उसको रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने होते हैं, वो सीधा डेरिवेटिव मार्केट में नहीं जा सकता क्योंकि पब्लिक का पैसा इन्वॉल्व है। शॉर्ट पोजीशन नहीं ले सकता, लॉन्ग पोजीशन नहीं ले सकता क्योंकि पब्लिक बहुत ज़्यादा रिस्क का काम नहीं कर सकता, तो रिटर्न भी कम आता है। पर वो ऐसे भी इन्वेस्टर हो गए, ऐसे भी लोग हो गए जो कहते हैं रिस्क हो जाए तो हो जाए सर, पैसा लगाओ और ढंग से लगाओ। तो वो मेरे पास आए। अब मुझे, मैं आपका पैसा इस तरह से मैनेज करूं, मैं डेरिवेटिव में जा सकता हूं, मैं शॉर्ट पोजीशन ले सकता हूं, मैं लॉन्ग पोजीशन भी ले सकता हूं, इस तरह से मैनेज करूं कि रिस्क लेते हुए आपको रिटर्न भी मिले, कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है। म्यूचुअल फंड में पैसा लगाओगे रिस्क कम होता है, हेज फंड में रिस्क। सर इसको हेज फंड क्यों बोलते हैं, कहानी नहीं बता सकता बहुत ज़्यादा, यहाँ लॉन्ग शॉर्ट दोनों लेते हैं इसलिए इसको हेज बोलते हैं।
छोड़ो, काम की बात कर। तो सर यहाँ भी तो सेबी आएगा ना? नहीं, यहाँ क्योंकि मैं लिमिटेड लोग, पूरा पब्लिक का पैसा नहीं लूँगा, एक लिमिटेड नंबर ऑफ लोगों का पैसा लूँगा। तो सर दस लोग मान लो, हाँ, क्योंकि बीच में फिर वो है कि यार इससे ज़्यादा नहीं ले सकते, इसलिए मैंने दस लोगों का पैसा लिया और उसको इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। और ये जो लोग होते हैं बड़े बड़े लोग होते हैं जो पैसा देते हैं मुझे, और बदले में मैं क्या चार्ज करता हूँ? फीस, फीस भी चार्ज करता हूँ और इंसेंटिव भी चार्ज करता हूँ। अच्छा, हमारे एग्जाम में क्वेश्चन सिर्फ फीस और इंसेंटिव पे आ रहा है कि भाई सीए है तो बताइए सामने वाले ने पैसा लगा दिया है बीस लाख पच्चीस लाख, तो बताइए उसका फीस और इंसेंटिव मिलाकर क्या होगा। ठीक है, it means एक तो मैं कह रहा हूं कि सर ऐसा है, इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सीए है यस, और लिमिटेड पर्सन है जो मेरे पास पैसा लगाते हैं और मैं उनका फंड मैनेज करता हूं, तो बदले में मुझे फीस तो चाहिए, और फीस मेरा फिक्स है कि चाहे आपका पोर्टफोलियो कम हो ज़्यादा हो, मेरा प्रोफेशनल चार्ज तो मैं लूँगा, और कितना लूँगा, एक लाख, वन लाख तो मुझे चाहिए चाहिए, ठीक है, सर्विस चार्ज मेरा। प्लस अगर आपका पोर्टफोलियो, अब ध्यान से समझना, जो पिछला प्राइस था, पिछला हाईएस्ट प्राइस, ये है पिछला हाईएस्ट प्राइस, यहां भी हो सकता था, मान लो दो लाख है और इसको मैंने इस बार बढ़ा दिया, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये इससे बढ़ा दिया, बोले पिछला जो भी हाईएस्ट है अगर उससे मैं बढ़ा देता हूं तो इसके बदले में मुझे इंसेंटिव भी चाहिए, और अगर कम होता है तो उससे मुझे मतलब नहीं, मेरा एक लाख तो पक्का है। यही आता है एग्जाम। आ जाओ सर, टाइम पास नहीं करते। यस, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे पढ़े, लिखा हुआ है APN, APN plan a hedge fund currently asset, अभी कितने का है, twenty crore. CA X, the manager of fund charges fees, और फीस कितना चार्ज करेंगे, पॉइंट वन परसेंट, तो बीस का पॉइंट वन परसेंट कर लो, बीस करोड़ का point one percent, point zero two into सौ लाख, सर दो लाख रुपए फीस हो गया, दो लाख रुपए फीस तो मिलना ही मिलना है, ठीक है सर, दो लाख रुपए फीस तो मिलना ही मिलना है, कोई रोक नहीं सकता सर। इसके अलावा in addition to it charges incentive fees, और इंसेंटिव कितना मिलेगा, टू परसेंट, इंसेंटिव मिलेगा टू परसेंट। टू परसेंट किसका, बोले the incentive will be linked to gross return each year in excess of the portfolio maximum value since the inception. जो मैक्सिमम वैल्यू है अगर उससे ऊपर जाएगा ग्रॉस रिटर्न होगा, उस पर कितना मिलेगा, two percent. The maximum value of the fund achieve so far since inception, और मैक्सिमम वैल्यू दिया है ट्वेंटी वन करोड़।
ठीक है sir. You are required to compute the fees payable, fee payable to CA मांग रहा है, सीए को कितना फीस, अगर पोर्टफोलियो का वैल्यू 29% बढ़ जाता है तो, तो एक बार देखें सर, 20 प्लस सर 2 लाख रुपए तो मिलेगा ही, चाहे बढ़े चाहे कम हो, वो तो मिलना ही है, कोई रोक नहीं सकता। अब एक बार देख रहा हूँ बढ़ कब रहा है सर, 20 प्लस 29%, 25.8, यस सर बढ़ गए इससे, कितना होगा यहाँ, यहाँ हो गया 25.8 माइनस 21, तो सर 4.8 पर मिलेगा इंसेंटिव। यस, अगर पोर्टफोलियो 29% से बढ़ जाता है। अगर सर 4.5 से बढ़ता है तो, तो देखते हैं 20 प्लस 4.5%, 20.9, जबकि 21 से ऊपर होना चाहिए था, तो यहाँ नो इंसेंटिव, और ये तो यहाँ भी इंसेंटिव नहीं, बस खत्म, और कुछ है ही नहीं इसमें। मतलब सर 20 जो था उसको मैंने 1.29 से बढ़ाया और 21 माइनस किया तो 4.4 करोड़ पे 2%, और यहाँ बढ़ा नहीं है, लॉस है, लॉस है तो नो इंसेंटिव, तो फाइनल आ गया, फीस पेबल निकल जाए। ठीक है जी, यस। चलें आगे। Performance evaluation of mutual fund, अ, इससे क्वेश्चन आए था, इस अटेम्प्ट में भी आया था, बस एक दिक्कत थी, वो दिक्कत मैं यहाँ तो डिस्कस नहीं कर सकता, पर रफली एक आइडिया दे सकता हूँ। आइडिया क्या वो बाद में देखेंगे। इस अटेम्प्ट का प्लीज़ क्वेश्चन देख लेना, ये जो लास्ट अटेम्प्ट में अच्छा क्वेश्चन आया था। It means उस क्वेश्चन में बस याद, याद रखना 11% था ना, तो फॉर्मूले में 0.11 यूज किया, बाकी कुछ यूज नहीं किया। अभी मेरे पास है नहीं, तो अभी मैं बात नहीं कर, ठीक है। तो बात क्या है सर, इस टॉपिक में हमको क्या पढ़ना, ये लास्ट टॉपिक है वैसे हमारा। इस टॉपिक में हमें पढ़ना क्या है, इस टॉपिक में हमें ये देखना है भाई कि यार कौन से म्यूचुअल फंड में पैसा लगाया जाए, उनका परफॉर्मेंस चेक करना। और परफॉर्मेंस चेक करने के लिए तीन है हमारे पास, शार्प रेशो, ट्रेनर रेशो और अल्फा। अल्फा वही वाला जो पोर्टफोलियो में। तो शार्प रेशो क्या बोलता है, शार्प रेशो ये बोलता है कि भाई कितना कमा कर दिया म्यूचुअल फंड ने, और रिस्क फ्री क्या था। रिस्क फ्री पर तो वैसे भी रिस्क था नहीं यार, अगर मैं बैंक में लगाता तो मुझे 6% तो मिलता मिलता, पर आपने म्यूचुअल फंड ने 13% कमा कर दिया, तो ये जो एक्स्ट्रा जो कमा कर दिया वो कितने रिस्क पर दिया। बात समझ में आ रही है ना? हाँ सर, शार्प रेशो हमको पता है, आ, कितनी जगह आया है तो प्लीज बात। और ट्रेनर रेशो में बस फोकस किस पे करना, बीटा पे करना, बस एक ही अंतर है सर। ये तो रिस्क प्रीमियम हो गया, यस रिस्क प्रीमियम, बस यहाँ शार्प रेशियो में स्टैंडर्ड डेविएशन लिया जाता है और यहाँ बीटा लिया जाता है, और कोई शक की बात नहीं, ये हमको पता हायर इज बेटर, जो भी हायर आएगा वो बेटर। और अल्फा आपको मालूम है कितना कमाया और कितना कमाना चाहिए था। अल्फा कौन सा वाला पोर्टफोलियो वाला? यस, इसका नाम है जेंसन अल्फा, दैट्स इट। तो हो जाएगा। और के कैसे निकलते की, और हायर इज बेटर, सब में हायर इज बेटर है, एक बात ठीक है। इसके हिसाब से रैंक देते और देखते कि किस पर, किस फंड मैनेजर का या किसका परफॉर्मेंस अच्छा रहा। एक क्वेश्चन बना रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 23, बच्चों टाइप का क्वेश्चन है। लिखा five portfolio experience the following result during seven year period. ध्यान से देखना सर, एवरेज रिटर्न दिया है, यस, मतलब सर इतना कमाया, अभी तो परफॉर्मेंस चेक करेंगे। और सर ये स्टैंडर्ड डेविएशन दिया, कौन से रेशियो में काम आएगा, शार्प रेशियो। और सर ये कोरिलेशन दिया है, बीटा निकालने के काम आ जाएगा। और सर हमको आर एफ आर एम दिया और आर एफ दिया। शार्प रेशियो से काम हो सकता है क्या सर? शार्प रेशियो तो सिंपल है, ये नाइन है, ये नाइनटीन है, तो nineteen minus nine divided by two point five, तो फोर आ गया। ऐसे ही करते जाएँगे। अब बात करते कौन सा ट्रेनर रेशियो के लिए हमको क्या चाहिए, बीटा। बीटा का फॉर्मूला मालूम है क्या? Yes, standard deviation of portfolio, standard deviation of market नहीं दिया ना सर, ये दिया ठीक है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट यही तो होगा, यस 1.2, और कोरिलेशन दिया 0.840, तो 2.5 डिवाइडेड बाय 1.2 इंटू 0.84, तो सर 1.75 आ गया बीटा। अगर बीटा आ गया तो फिर 19 माइनस 9 डिवाइडेड बाय 1.75, तो सर 5.71, ये कौन सा रेशियो आ गया, ट्रेनर। और अल्फा कैसे निकालते सर, के ही निकाल लेंगे, 14 माइनस 9 जो भी आया into 1.75 प्लस 9, तो सर 17.75 आया और ये है 19, तो 19 माइनस 17.75, तो अल्फा आ गया 1.25। ठीक हो जाएगा सर। तो सबसे पहले मैंने शार्प रेशो निकाला, शार्प रेशो में सब डेटा गिवन था, याद रखना जो हाईएस्ट होगा उसको रैंक 1 देंगे, ठीक। ऐसे ट्रेनर रेशो के लिए सबसे पहले क्या निकाला गया, ट्रेनर रेशो के लिए सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा बीटा।
अब बीटा का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, और एक बार बीटा निकल गया तो नीचे हमको क्या लिखना है, बीटा लिखना है। मतलब सर ट्रेनर रेशियो जो फोकस करता है वो सिस्टमैटिक रिस्क पे, और उसके बाद हम रैंक दे देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। और सर अल्फा, अल्फा तो सिंपल है, ये है एवरेज रिटर्न और ये है के, और जिसका अल्फा ज़्यादा होगा वो एक्सेप्ट, अल्फा नेगेटिव है तो खेल खत्म, अल्फा ज़्यादा होगा वो best performance. Question number 34, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 34 पढ़ेगी sir. There are two mutual fund, D mutual fund और के म्यूचुअल फंड, ठीक है। एनएवी दिया हुआ है 31/12/2014 का एनएवी है of equity scheme of D mutual fund limited, और एनएवी दे रखा है सत्तर रुपये इकहत्तर पैसे एनएवी। उसमें बोल रहा है 99% इक्विटी है और बचा हुआ कैश। तो सर एनएवी दिया है 70.71, इसमें इक्विटी पोर्शन है 70.71 का 99%, तो सर सत्तर रुपये, और सर कैश कितना है 0.71। एनएवी कैसे निकलता है पता है ना, जितना भी स्टॉक्स का वैल्यू जोड़ दिया जाता है प्लस कैश, और भी एसेट तो होता नहीं म्यूचुअल फंड में, और divided by number of units, तो एनएवी। तो वही बता रहा है कि यार जो एनएवी निकाला गया है ना उसमें 99% इक्विटी है और कैश है, अ, जितना भी होगा 1%। ऐसे किसकी बात कर रखा, बोले ऐसी के म्यूचुअल फंड है और उसमें 96% इक्विटी और बैलेंस इन कैश है। मैं एक का बताऊँगा तो दूसरे का वैसे ही करना होगा। What is the other info, uh, following is the other information. Sharpe ratio दिया हुआ है सर। शार्प रेशियो मतलब, अ, रिस्क प्रीमियम है ना, RP minus R F divided by base क्या लिया जाता है, स्टैंडर्ड डेविएशन। और ट्रेनर रेशियो भी दिया हुआ है सर। ट्रेनर रेशियो में बेस जो लिया जाता है ना वो बीटा लिया जाता है, और दिया क्या है हमको, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया।
मांग क्या रहा है, पढ़ेंगे एक बार। There is no change in portfolio during the next month. बोले पोर्टफोलियो में कोई चेंज नहीं होगा सर, मतलब पोर्टफोलियो का वैल्यू में चेंज होगा नहीं, वैल्यू की बात नहीं कर रहा वो, कैसा कि ऐसा नहीं कि हम और एसेट खरीदेंगे और बेचेंगे, बोले उसमें कोई चेंज नहीं होगा, वो जैसा था वैसा रहेगा। इट मीन्स और खरीदा बेचा नहीं गया। An annual average cost rupees three per unit for the scheme of both the mutual. और खर्च भी तो होते हैं Mutual Fund में, और बोले खर्च कितना है, बोले खर्च है तीन रुपए एक यूनिट पर, ठीक है, पर ये एनुअल है, बात कर रहा है मंथ की और ये दिया एनुअल, बिल्कुल ध्यान से करना। अगर शेयर मार्केट गिर जाए पांच परसेंट से within a month, calculate expected NAV after a month for a scheme of both the mutual. हमें निकालना क्या है भाई? बोले साहब आपको निकालना है एक्सपेक्टेड एनएवी, ये एक साल बाद क्या होगा, तो एक साल बाद का इक्विटी और कैश पता लग जाए तो बात हो जाए, है ना। और सर कैश कैसे निकालेंगे? कैश तो आराम से, कैश तो मुझे मालूम है, बस कुछ खर्च हुआ है वो माइनस करना। सर तीन रुपये माइनस करना, तीन रुपये नहीं, तीन रुपये तो साल भर का है, तो three divided by twelve, point two five minus हो जाएगा कैश से, तो कैश कितना जाएगा, point seven one minus point two five, sir cash आ गया जीरो पॉइंट फोर। सर इक्विटी में चेंज होगा कि नहीं होगा? होगा होगा होगा। क्यों? क्योंकि लिखा है कि मार्केट गिरा, लिखा हुआ है सर कि मार्केट गिरा है और कितने परसेंट से डाउन हुआ है, पाँच परसेंट। अगर मार्केट पाँच परसेंट से डाउन होगा तो इक्विटी में तो चेंज होगा। तो सर इक्विटी भी पाँच परसेंट से गिरेगा? नहीं। अगर ऐसा सोचते हो तो आप ये एज्यूम कर रहे हो कि जितने से मार्केट डाउन होगा उतने से, मतलब बीटा वन, यही एज्यूम कर रहे हो ना, जबकि बीटा कुछ और हो सकता है। सर लिखा तो है कि पोर्टफोलियो में चेंज नहीं होगा बेटे, वो ये कहना चाहता, पोर्टफोलियो में चेंज की बात नहीं कर रहा, वो ये कहना चाहता है कि खरीदेंगे बेचेंगे कुछ नहीं। क्या कोई काश ऐसा मिल जाए, कोई बता दे कि इसका बीटा क्या है। अगर बोल दे कि इसका बीटा है टू तो हो गया, मार्केट पांच परसेंट से गिरा तो ये दस परसेंट से गिरा देंगे, काश बीटा निकल जाए। अब बीटा निकालने के लिए क्या हमें कुछ रेशियो दे रखा है? यस। अब बीटा निकालने के लिए कौन सा रेशियो लगता है? Treynor ratio. यस। और ट्रेनर रेशियो कैसे निकाला जाता है? सर दिया है ट्रेनर रेशियो, वाओ फिफ्टीन, तो सर ये हो गया आरपी, आरपी मतलब average return minus RF, sir इसको रिस्क प्रीमियम भी बोलते हैं कि यस, डिवाइडेड बाय यहाँ क्या जाएगा बीटा।
सर ना तो ये दिया ना तो ये दिया, कैसे करोगे? क्या शार्प रेशियो में नीचे वाला पार्ट दिया है कि हाँ सर स्टैंडर्ड डेविएशन है? यस, अगर मैं शार्प रेशियो को यूज करूँ, क्योंकि शार्प रेशियो में मुझे क्या-क्या मालूम है, शार्प रेशियो तो पता है और स्टैंडर्ड डेविएशन भी पता है, तो ये निकल जाएगा और जो निकलेगा उसको यहाँ यूज कर लूंगा, काम हो जाएगा। It means मैं कह रहा हूँ क्यों ना शार्प रेशियो यूज किया जाए, और मैं शार्प रेशियो को यूज करूंगा, मतलब टू, यहाँ रिस्क प्रीमियम बोल देता हूँ, ठीक है, और, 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 और नीचे वाला तो पार्ट दिया है eleven point two five, multiply करूंगा तो ये आ जाएगा, ये करूंगा तो बीटा आ जाएगा, और बीटा आ जाएगा तो काम हो जाएगा। एक बार देखिए कि बीटा निकाला होगा, दिख रहा है, ये टू है, इससे मैंने R P minus R F निकाल लिया, ओके, और फिर उसको मैंने ट्रेनर रेशो में रख दिया, और ट्रेनर रेशो में रखा तो बीटा आ गया, और बीटा कितना आ गया वन पॉइंट फाइव। अगर बीटा वन पॉइंट फाइव आ गया, इसका मतलब समझ रहे हो कि अगर मार्केट टेन परसेंट से गिरेगा, सॉरी पाँच, पाँच इंटू वन पॉइंट फाइव, साढ़े सात परसेंट से गिरेगा, मतलब सत्तर minus seven point five percent, तो सर यहाँ आ जाएगा sixty four point seven five, इन दोनों को ऐड कर देना प्लस पॉइंट फोर सिक्स, तो ये एन ए वी आ गया सिक्सटी फाइव पॉइंट, ठीक। बहुत सर मजा आ गया, जैसे इसका किया वैसे इसका कर लेना, सिक्सटी फाइव पॉइंट टू वन। क्या ये क्वेश्चन अच्छा है भाई साहब? एग्जाम में इस बार क्वेश्चन आया था, बच्चों की बैंड बज गई, मालूम है क्यों? वो क्वेश्चन देखना उठाकर, अभी मेरे पास नहीं है तो अभी तो मैं बात कर नहीं सकता, पर प्लीज़ वो क्वेश्चन देख लेना। अच्छा नया क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन। सर उन्होंने क्या कर रखा, उन्होंने जो ट्रे, ट्रेनर रेशियो निकाल रखा है, जो भी रेशियो निकाल रखा है ना, वो जो परसेंटेज है ना, परसेंटेज जैसे यार ग्यारह परसेंट है तो उन्होंने परसेंटेज पॉइंट वन वन में लिख रखा है, इसलिए प्लीज़ मैं आपसे बोल रहा हूँ देख लेना। वैसे मैंने करवा रखा है, अ, मैंने जैसे ही पेपर हुआ था उसके दो चार दिनों के बाद डाल रखा है कि क्या क्या है, तो आप वो पेपर भी देख सकते हो। आप चाहो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी शेयर कर देता हूँ। हाँ सर ये ज़्यादा अच्छा। चलो तो हमारा टॉपिक खत्म हो गया पूरा। अब एक दो रेसिडुअल क्वेश्चन बचे, दो ही तो बचे हुए शायद, यस दो ही बचे हुए, वो क्वेश्चन मुझे करवाना पड़ेगा। अच्छे क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन है और बड़े क्वेश्चन है, तो कोई शक की बात नहीं, टाइम लगेगा। पढ़ेगी क्वेश्चन को, यस सर पढ़ते हैं। अनएक्सपेक्टेड था वैसे तो यार, एक घंटा दस, एक घंटे में हो जाना था म्यूचुअल फंड पर, आपने तो तीन घंटे ले गए। क्या करूं, मुझे तो हर क्वेश्चन डिस्कशन करना था। क्या मतलब ऐसे रिवीजन का यार, कुछ क्वेश्चन छोड़ दिया और फिर बाद, ऐसा भी नहीं है कि मैं क्वेश्चन रिपीट वाले करवा रहा हूँ, हर क्वेश्चन नया करवाया मैंने।
देखिए क्या बहुत सारे बच्चे बोलते सर इतना रिवीजन में इतने क्वेश्चन, भाई इतने क्वेश्चन के सारे क्वेश्चन तो करवा रखा है ना। कुछ बच्चे बोलते इतने क्वेश्चन कर ले किस तो सफिशिएंट है कि यार सारे क्वेश्चन करवा रखा, ऐसा पूछ ही क्यों रहे हो आप लोग। ठीक है सर, तो लिखा एक अप्रैल दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बारह, अच्छा क्वेश्चन है। एबीसी Mutual Fund इश्यू कितना इश्यू कर रहे थे सर? बीस लाख यूनिट्स इश्यू कर रहे थे, दस का एक, ठीक है, मतलब सर बीस लाख मतलब दो सौ लाख रुपया रहा होगा, दो सौ lakh. Relevant initial expenses बारह लाख रुपए खर्च कर दिए आपने, ट्वेल्व लैक्स, चलो बारह लाख खर्च कर लिए तो भी सर वन एटी एट लैक्स तो बचा हमारे पास। It invested the fund so raised in capital instrument to build a portfolio, और इसमें से वन एटी फाइव लाख खर्च कर दिया एक इन्वेस्टमेंट, तो सर तीन लाख रुपए ही बचा कैश, कैश अभी तीन लाख रुपए बचा। जब स्टार्ट शुरू से करता है ना तो कैश कुछ ना कुछ बचेगा, तीन लाख रुपए। During the month of April 2012, याद रखना आपको कैश का बैलेंस भी प्लस माइनस करना पड़ता है, तो लिखा है during the month of April 2012 it dispose of some of the instrument, cost जिसका था साठ लाख उसको बेचा है सिक्सटी थ्री लैक्स, तो सर पैसा आया, मैं कैश की बात कर रहा हूँ, सिक्सटी थ्री लैक्स आ गया। हालाँकि यहाँ प्रॉफिट भी हो रहा है, दिख रहा है कितने का प्रॉफिट सर, कैपिटल गेन हो रहा है तीन लाख का। And use the proceeds in purchasing security for 56 lakh, और पैसा चला भी गया कितना 56। एक्चुअल में इस क्वेश्चन में कैश का बैलेंस निकालने की बात, तो सर 56 लाख चला गया। Fund management expenses for the April was कितना था आठ लाख, उसमें से दस परसेंट अभी भी एरियर्स है, तो आठ आठ इंटू नब्बे परसेंट सर फिर पैसा चला गया सेवन पॉइंट टू लैक्स, ठीक, माइनस का साइन लगा देना। In April 2012 the fund earn dividend, और डिविडेंड कमाया कितना दो लाख, तो सर प्लस हो जाएगा दो लाख। अब ये, ये लाइन की वजह से कंफ्यूजन है, बोले डिस्ट्रीब्यूट कर दिया 80% ऑफ the realised earning. तो यार एक मिनट में इस, इस पॉइंट में दिक्कत आती है, हमें ऐसा लगा कि यार दो लाख कमाया और दो लाख का जितना कमाया उसका अस्सी परसेंट डिविडेंड के रूप में दे देंगे, खत्म कहानी। लेकिन इंस्टीट्यूट का ने ऐसा नहीं किया, या तो क्लियरिटी के साथ बोलता नहीं बोला है, तो ये क्वेश्चन यहाँ याद रखना पड़ेगा कि सर रियलाइज्ड अर्निंग क्या हुआ। बोले रियलाइज्ड अर्निंग ये भी तो है तीन लाख, ओहो, और दो लाख ये, तो ये डिविडेंड की कमाई है, ये कैपिटल गेन की, तो उस हिसाब से पांच लाख की कमाई और पांच लाख का अस्सी परसेंट डिविडेंड के रूप में जाएगा, मतलब चार लाख जाएगा, बस, और कुछ खास बात नहीं थी।
और जो पोर्टफोलियो था 198 हो गया, जो पोर्टफोलियो था ना 185, अब उसकी वैल्यू हो गई 198। इसके अलावा 100 यूनिट्स है तो डिस्पोज ऑफ कर रहा है मिस्टर आकाश। चलो ये भी पढ़ लेते हैं। मिस्टर आकाश एक इन्वेस्टर है और उसने 100 यूनिट्स होल्ड किया था 1 अप्रैल 2012 को, और उसने बेच दिया किस पे, क्लोजिंग एनएवी पे। तो बताइए उसका एनुअल रिटर्न क्या होगा। चलो देखिए क्या, सबसे पहले कैश का बैलेंस, ये तो 3 लाख समझ में आ गया था। एसेट को बेचा, एसेट खरीदा, एक्सपेंसेस पेड किया, डिविडेंड की इनकम आई, डिविडेंड इनकम को डिस्ट्रीब्यूट किया, बस कैपिटल गेन को डिस्ट्रीब्यूट किया, ये आपको याद रखना। बाकी क्वेश्चन लास्ट में कितना बचा, point eight zero cash, closing balance दिया हुआ है, क्लोजिंग कैश भी दिया हुआ है, एक्सपेंसेस पेबल है, याद रखना, ये भूल सकते हो। तो नेट एसेट आया, एनएवी आ गया, इसमें कोई दिक्कत क्या क्या? अब यार एनएवी क्या हमको यहाँ का मालूम है? यस, नौ रुपये नब्बे पैसे। अगर मुझे अपनी रिटर्न निकालना है तो रिटर्न कैसे निकालना, change in NAV plus dividend income plus capital gain income. चलो करके देखिए क्या कैपिटल गेन कितना डिस्ट्रीब्यूट हुआ, अगर देखोगे टोटल में तो two point four zero, two point four zero distribute हुआ। नंबर ऑफ यूनिट्स है 2 लाख, एक यूनिट पर इतना आया, मैं पर यूनिट निकाल रहा हूँ, ऐसे डिविडेंड ए पर यूनिट इतना आया। अब यहाँ change in NAV plus capital gain distribution per unit plus dividend distribution per unit divided by 10, क्यों? क्योंकि शुरू में 10 था, आंसर आ गया 1%, पर 1% हुआ 1 मंथ का, तो 12 महीने का कितना आ गया 12%, ये पूछा। This is the last question, question number 38। पता नहीं इस क्वेश्चन पे इंस्टीट्यूट का क्या नज़र है, मुझे समझ में नहीं आता, कई बार पूछा है, कई बार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर, कई बार पूछा है। इसकी वजह ये हो सकती है कि म्यूचुअल फंड में वैसे ही छोटे-छोटे क्वेश्चन है, अगर बड़े क्वेश्चन की बात करूँ तो कुछ ही तो बड़े क्वेश्चन है, तो उसमें से एक क्वेश्चन ये है और इसको समझने में बच्चों को टाइम भी लगता है। पढ़े क्या का डायग्राम भी बनाया, डायग्राम से समझोगे तो समझ में आ जाएगा, फिर कैलकुलेशन कर लें। On first April an open ended scheme of mutual fund कितना यूनिट्स था? तो 300 लाख यूनिट।
300 लाख यूनिट, और उसका एनएवी उस समय कितना था? 18.75। कब की बात है ये? सब फर्स्ट अप्रैल। तो प्लीज इस क्वेश्चन को, क्योंकि मेरा देखा हुआ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को डायग्राम के साथ समझ लोगे तो सर 1 अप्रैल है, 300 लाख यूनिट है और एनएवी कितना है? 18.75। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? आगे बात, at the end of April it issue 6 lakh units. Sir और 6 लाख यूनिट्स इश्यू कर रहे हैं कि यस, कब कर रहे हैं? अप्रैल, 1 अप्रैल को नहीं, अप्रैल के एंड में, मतलब 30 अप्रैल। यहाँ एनएवी कितना सर? यहाँ था एनएवी और यहाँ था एनएवी 1 अप्रैल को था सर 18.7। ये कब की बात है? 1 अप्रैल, और हम जो इश्यू कर रहे हैं वो कब कर रहे हैं? 30 अप्रैल। सर मतलब यूनिट बेच रहा है, यस, तो यूनिट बेच रहे हैं तो किस रेट पर बेचेंगे? तो क्या लिखा आप जरा ध्यान से देखो। वो बोल रहा है opening NAV. Sir opening NAV पे क्यों? ये तो पहली बार हो रहा है दुनिया में। जितने भी अभी तक क्वेश्चन किए हैं, जिस दिन एनएवी है, जिस दिन आप खरीद रहे हैं उस दिन के एनएवी पे बेचा जाएगा, इस एनएवी पे क्यों बेचा जाएगा? ये गलती है। पर उनका यार कहना है कि और इस पीरियड में जो प्रॉफिट कमाए, कैपिटल एप्रिसिएशन की तो बात छोड़ दो, ये जो प्रॉफिट कमाया है उसका क्या होगा? अब समझना प्रॉब्लम क्या है, मैं आपको बता रहा हूँ। It means सबसे बड़ा, हाँ सर इनकम है अप्रैल का कितना है? 22.95। तो सर यहाँ प्रॉफिट कमाया है 22.950। ये एक समस्या सुनना। और सर यहाँ कितने यूनिट्स था टोटल मिलाकर वो मैं बता देता हूँ। यहाँ था 300 लाख यूनिट्स, 300 लाख। और यहाँ नए यूनिट्स कितना इश्यू कर रहे हैं सर? 6 लाख। तो टोटल यहाँ यूनिट्स कितना आ जाएगा? 306 लाख आ जाएगा। ओके सर, ये बात समझ में आ रही। अब प्रॉब्लम क्या है ये समझो। प्रॉब्लम ये है कि ये जो प्रॉफिट कमाया 300 लाख यूनिट्स पे, उस समय हम 300 लाख लोग थे, 300 लाख यूनिट। जब ये प्रॉफिट कमाया तो जब यहाँ आ गए और यहाँ टोटल यूनिट्स कितना हो गया? 306। एक प्रॉब्लम ये है कि भाई साहब जो लोग हैं ना, जो 300 लाख यूनिट्स जिसके पास है, वो कहेगा यार ये जो प्रॉफिट है इस पे किसका अधिकार है? सिर्फ हमारा, सिर्फ हमारा ही तो अधिकार है। जब हमारा अधिकार है तो एक काम करो, हमारा प्रॉफिट हमें बांट दीजिए, जितना भी इनकम है वो हम लोगों में बांट दीजिए, और फिर नए सिरे से शुरुआत करेंगे और फिर इनके ये जो 6 लाख यूनिट्स हैं और 300 लाख, हम सब एक हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे, और फिर आगे का प्रॉफिट 306 में बांटिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन, अ, सुनो म्यूचुअल फंड, अगर आप ये वाला प्रॉफिट 306 में बांट देते हो तो ये हमारे साथ इंसाफ नहीं।
पढ़ा हुआ है, गुडविल पढ़ा हुआ है। गुडविल में पार्टनर्स, जब नया पार्टनर्स आता है, पुराना पार्टनर्स जाता है, तो कुछ गुडविल का ट्रीटमेंट होता है, नया पार्टनर आता तो गुडविल का पैसा लेके आता, ढंग से पढ़ा। वही चीज मैं आपको समझा रहा हूँ किसी दूसरे तरीके से। तो कहना क्या चाहता, कहना क्या चाहते हो सर, इनसे पूछा जा रहा क्या कहना चाहते हो। इसका मतलब ये हुआ कि म्यूचुअल फंड हर महीने प्रॉफिट बांटते रहे, तो बोले, बोले इतना ज्यादा हम नहीं कर सकते, हम तीन तीन माह में बांटते हैं। बोले फिर इसका क्या करेंगे? बोले सुनो सुनो, हमारे पास और एक तरीका, क्यों ना हम ये 300 और ये 6 को इक्वल कर दे। तो इक्वल करोगे कैसे? इक्वल तो तभी होगा कि जब ये हमारे में बढ़ जाएगा। बोले नहीं ना, और एक तरीका है, आपका पर यूनिट कितना बनता है? चलो ना यार, ये इसी प्रॉफिट से दिक्कत है ना। बोले हम बेसिकली हमको इसी से दिक्कत है। बोले 20 और भी दिक्कत है कैपिटल एप्रिसिएशन। बोले उसका छोड़ा, अभी प्रॉफिट की बात करो। बोले 22.95 डिवाइडेड बाय 300। तो बोले एक यूनिट पे point zero seven six five का आपको दिक्कत है। हाँ बोले यही वाला दिक्कत। तो बोले सुनो एक काम करते हैं, ये 6 लाख से जो एनएवी है ये तो बुलाएंगे ही बुलाएंगे। बोले ठीक है, साथ में अब बात सुनो, ये जो एक यूनिट पे जो प्रॉफिट आपको मिलता ना अभी नहीं दे रहा है, इनसे भी उतना पैसा और एक्स्ट्रा बुलवा लेते, एक्स्ट्रा मतलब जो एनएवी है वो तो दे गई अठारह रुपया पचहत्तर पैसे, साथ में इनसे और पैसा बुलवा लेते और हम इस इनकम में ऐड कर देते। ठीक, अब सब बराबर, आपको देने की अपेक्षा इनसे बुलवा लिया तो अब तो सब बराबर हो गए। अब जब बांटेंगे तो इनका पैसा इनको ही वापस कर देंगे, इनको पता भी नहीं लगेगा, इनका पैसा इन्हीं को वापस, और हाँ आपको तो एक्चुअल में मिल जाएगा। This is, और बहुत ज्यादा समझा सकता हूँ, नहीं समझा सकता, टाइम ही नहीं। तो वही बोल रहा है, हालांकि यहाँ कैपिटल एप्रिसिएशन होना चाहिए था, नहीं किया, इंस्टीट्यूट ने गलत किया है, पर इस समय पे गलत और सही बोलने का टाइम नहीं है। तो 6 लाख यूनिट इश्यू किया जाएगा, opening NAV plus two percent load, जो भी ओपनिंग एनएवी है 2% मतलब बेचेंगे तो और महंगे में, इसमें 2% ऐड हो जाएगा। ये लाइन इंपॉर्टेंट थी, adjust for dividend equalisation, equal करना है तो हमें इनसे पैसे बुलाना पड़ेगा एक यूनिट पे पॉइंट जीरो सेवन सिक्स। ठीक है सर, तो वही काम किया गया है यार, ये इनकम है, ठीक है सर, जब ये इनकम है तो 18.75 प्लस 2%, ये तो आपका एनएवी का प्राइस हुआ, ठीक है, और साथ में जो इनकम है ये 300 पे बटना चाहिए था, तो point zero seven six five और बुलाया जाएगा, ठीक है।
इट मीन्स छह लाख पर point zero seven six five, point zero seven six five plus into छः, टोटल मिलाकर अगर टोटल में बोलो तो point four five nine lakhs बुला लिया जाएगा आपसे। यहाँ तक ठीक है ना भाइयों? बस सर पूछेगा क्या, जो पूछेगा वो बाद में करेंगे ना हम लोग, ठीक है। अब यहाँ और इस साल का इनकम दिया हुआ है, कितना दिया है? Thirty four point four two five, ये इनकम दिया हुआ है। अब इस डेट में इकतीस पाँच को क्या हो रहा देखते हैं। At the end of May तीन lakh units were repurchase at opening NAV. Sir यही वाला मतलब सर दो साल बाद की बात कर रही है। यस, सामने वाले आए कौन, यूनिट होल्डर, बोले हमारा पैसा हमको वापस दे दो। मतलब यूनिट में मैं म्यूचुअल फंड हूं, मैं परचेस कर रहा हूं और इनका पैसा वापस दे रहा हूं। तो बोले किस पे, बोले जो ओपनिंग एनएवी ही ले लेना, ओपनिंग एनएवी प्लस नहीं माइनस क्या करोगे, लोट, अरे पैसा वापस करेंगे तो काट के पैसा वापस, प्लस एडजस्टेड फॉर डिविडेंड, मतलब प्रॉफिट का हिस्सा भी तो देना पड़ेगा। अब देखो कैसे की, ध्यान से समझना सर, ये प्रॉफिट कितना है थर्टी फोर पॉइंट, तो ये जो तीन लाख लोग जा रहा है इनको तो यार पूरा पैसा चाहिए, ओपनिंग एनएवी चाहिए और ये जो प्रॉफिट कमा रहा है ये भी चाहिए, है ना यार। तो इन्होंने क्या किया, बोले रिडीम्ड करेंगे तो तीन लाख प्लस इंटू ये और इसमें दो परसेंट से काट लेंगे प्लस। अब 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 कैसे काम होगा सर, इसके बाद समस्या, अब इसके बाद समस्या है कि ये जो इनकम है ये ऐड करना पड़ेगा आपको। कौन कौन सी इनकम, एक ये वाली, ठीक है सर, एक ये जो बुलाया था और एक इन सबको ऐड करेंगे तो ये इनकम आ जाएगी। एक बार देख ही लेते हैं सर, देखे हैं तो ये था twenty two point nine five plus point four five nine plus thirty four point four two five, तो सब fifty seven point eight three eight यहाँ तक का मैंने जोड़ दिया, ये भी जोड़ दिया, ये तो देना ही था और ये आया ये भी, क्योंकि ये इन लोगों में भी बटेगा, ठीक है। Five fifty seven point eight three four ये कितने में बटेगा अब सर, पहले था थ्री हंड्रेड, ये तीन सौ छः में बटना चाहिए, डिवाइडेड बाय थ्री जीरो सिक्स, तो सर पॉइंट एक यूनिट पे पॉइंट वन एट नाइन हमको वापस करना पड़ेगा एक्स्ट्रा, प्रॉफिट का हिस्सा तो बनता है, यस। और कितने यूनिट पे, इंटू थ्री, तो sir point five six seven ये जो इनकम है इसमें से कम हो जाएगा। सर क्यों इतना डिटेल में, क्योंकि मांगा है यार क्वेश्चन में, बस अब सुनते जाइए, मैं हिसाब किताब करते हुए जा रहा हूँ कि सामने वाले को जब पैसे वापस करना है तो opening NAV minus load plus ये दो साल का जो प्रॉफिट कमा रहा ना वो भी वापस करना पड़ेगा, और ये तो आया इसलिए ये वापस करना।
ठीक है सर, अब थर्ड ईयर में क्या हो रहा? थर्ड ईयर में भी प्रॉफिट है forty five point four seven zero, कहाँ लिखा है? Forty five point four seven. At the end of June जो इनकम अवेलेबल था डिस्ट्रीब्यूशन का उसका सत्तर परसेंट डिविडेंड दे दिया। तो एक बार जहाँ तक हम कहाँ तक पहुँचे थे इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये इनकम था और इनकम ऐड हो गया तो टोटल इनकम ये हो गया, और इसका सेवेंटी परसेंट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया डिविडेंड के रूप में, तो बचा कितना? इतना बचा है seventy point seven zero one nine, इतना इनकम बचा हुआ है। मांग क्या रहा? पहले मांग रहा है income available for distribution, distribution के लिए कितना इनकम बचा हुआ है? सेवेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट ही तो बचा होगा, इंटू सेवेंटी परसेंट ये तो बचा है थर्टी, ये वाला बचा हुआ थर्टी परसेंट बचा तो ये वाला। उसके लिए इन्होंने टेबल बनाया है और टेबल कैसे बनाया समझ में आ जाना चाहिए। तीन सौ लाख यूनिट्स था, फिर उसमें से इनकम हुआ ट्वेंटी टू पॉइंट नाइन जो तीन सौ के हिसाब से तो इतना होता है एक यूनिट पर, जो छः लाख आया उनसे इनकम बुलाया गया, ये बुलाया गया, तो टोटल मिलाकर अब तीन सौ छः यूनिट्स हो गई और टोटल मिलाकर ये तो था और ये बुलाया तो टोटल इनकम ये हो गई। ठीक है, ठीक है सर, तो बात समझ में आती है आपको। फिर इकतीस मार्च को और इनकम हुई तो वो इनकम ऐड हो गई, फिर तीन लाख गए तो इनको हमने पैसे दे दिए, तो बैलेंस इतना बचा। तो टोटल और मार्च के, अ, अ, जून की इनकम हुई तो सबको जोड़ के ये हो गया। अब इसमें से कितना सेवेंटी परसेंट बांट दिया और बचा है इतना। This is income available for distribution. Logic concept में आपको समझा चुका। दूसरे नंबर पे क्या मांगा है हम सर? सेकंड में issue price at the end of April, सिर्फ इश्यू प्राइस बोल रहा है। इश्यू प्राइस आपको दिख रहा है eighteen point seven five plus two percent plus ये भी हो जाना चाहिए पॉइंट जीरो सेवन सिक्स। ठीक है, मतलब ये तो रहेगा ही, साथ में डिविडेंड एडजस्टमेंट का भी हमने ले लिया। कैसा लेना है? रिडेम्पशन प्राइस बोलेगा तो एटीन पॉइंट सेवन फाइव और उसमें से क्या लोड माइनस कर दिए और डिविडेंड भी देंगे, ये भी बात समझ में आ जाएगी। मुझे नहीं लगता कि एनएवी मांग रहा है तो सर एनएवी कैसे निकालें? एनएवी कैसे निकालें? सबसे पहले पैसा कितना आया, पैसा कितना गया, ये सब देख लेना पड़ेगा। अगर मैं देखूँ तो मेरे Mutual Fund का कैपिटल एप्रिसिएशन, ये सर पहले जो कैपिटल था उसमें एप्रिसिएशन हो गया फोर ट्वेंटी। सर पहले कैपिटल कितना था? तीन सौ लाख इंटू एटीन पॉइंट सेवन फाइव कर लेना।
यस 300 ये था कैपिटल, ठीक है, ओपनिंग। उसके अलावा तीन महीने की इनकम को मैंने ऐड कर दिया क्योंकि ये मेरा पैसा आया, ठीक है सर। इसके अलावा बीच में दो लोग गए तो पैसा गया नहीं, ये गया सर, ये आया, ये पैसा आया और ये पैसा गया, लोड वोड सब पकड़ के। इसके अलावा मैंने इनकम को डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया और पोर्टफोलियो वैल्यू अप्रिशिएट भी हो गया, तो फाइनली 330 पे जा रहा, तो ये आ गया एन। लास्ट वाला क्वेश्चन ऐसे नहीं होगा, लास्ट वाला क्वेश्चन आपको बनाकर करना पड़ेगा, कॉपी पेन में बनाकर करोगे, क्योंकि लास्ट लास्ट वाला क्वेश्चन हवा में हो ही नहीं सकता। Thank you so much. Mutual fund खत्म, टाइम ज़्यादा लगा उसकी वजह से एक ही, क्योंकि मैंने सारे क्वेश्चंस। Okay, bye bye.